Hello everyone, this is Indra Vikram, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं एक नया सफ़र। <laughs> नया सफ़र क्या है? चैप्टर 8 में ही आपका अब वॉयजेस यानी समुद्री यात्राओं का दौर शुरू होगा। इसे यूरोप में एज ऑफ डिस्कवरी या एज ऑफ एक्सप्लोरेशन के नाम से भी जाना जाता है, जब यूरोप के लोग दुनिया के बाकी देशों को खोजने निकल रहे हैं। वजहें जो भी हों, क्या होंगी वो पता चलेंगी। जिन जगहों को खोजा गया उन जगहों के साथ जो बर्ताव किया गया, जो बिहेवियर किया गया, जिस तरीके से उन जगहों को, जिन उन प्लेसेस को एक्सप्लॉइट किया गया, वो आपको पढ़ने को मिलेगा धीरे धीरे। तो सबसे पहले तो ये जान लेना ज़रूरी है कि क्या ऐसे सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक या रिलीजियस रीज़न रहे होंगे, कारण रहे होंगे जिनकी वजह से यूरोप के लोग दुनिया के बाकी हिस्सों को एक्सप्लोर करने निकले या एज ऑफ डिस्कवरीज शुरू हुई। क्योंकि हमारा जो चैप्टर 8 जो हम पढ़ रहे हैं अभी, आ, ये चैप्टर 8 क्यों, चैप्टर अब आपका या चैप्टर 8 ही है, ओके। तो इसमें जो है ये एक चीज़ है कि अब कन्फ्रंटेशंस हो रहे हैं ना, कन्फ्रंटेशंस की बात कर रहे हैं हम। अब कन्फ्रंटेशंस जो हो रहे हैं यूरोपियंस के बाकी कल्चर्स के साथ में, उसमें क्या होगा, पहले ये लोग निकलेंगे और उनके कॉन्टैक्ट्स में पहुंचेंगे जो नए लोग हैं, तब कन्फ्रंटेशन शुरू होगा। तो बस वहीं से एक नए दौर की शुरुआत होगी, एक परिवर्तन का समय निकलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। <clears throat> यूरोप के जो लोग हैं, ठीक है, इनके बारे में हमारे इन कैरेबियन और सेंट्रल अमेरिकन जो ट्राइब्स हैं इनको बिल्कुल पता नहीं था। पता भी कैसे होगा, सिंपल सी चीज़ है, क्योंकि कोई कांटेक्ट हुआ नहीं था। तो अभी तक हम वीडियोस में जो पुराने और पहले वीडियोस हैं इसके, उसमें हम सेंट्रल अमेरिकन और जो हमारी सदर्न अमेरिकन ट्राइब्स हैं, ठीक है, सेंट्रल और जो हमारी सदर्न अरेबियन ट्राइब हैं साउथ की, इनके बारे में हमने पढ़ा। एज़टेक्स के बारे में आपने पढ़ा, मायास के बारे में, इंकास के बारे में, अरावाक्स के बारे में, इन सारे ट्राइब्स के बारे में आपने पढ़ा अभी। अब ये जो ट्राइब हैं हमारी, ये अपने आप में एक सेल्फ सफिशिएंट, सेल्फ रिलायंट जीवन जी रही हैं, स्वतंत्र जीवन जी रही हैं, है ना, अपने आप में मस्त हैं, अपने आप में खुश हैं, अपना एम्पायर भी डेवलप किया हुआ है उन्होंने और उस एम्पायर में अपने रूल्स रेगुलेशन के साथ में चल रहे हैं। इन्हें पता नहीं कि नाव पर, नाव पर नहीं, बड़े-बड़े जहाज़ों पर सवार होकर एक बहुत बड़ा खतरा इनकी तरफ आ रहा है, जो खतरा इनकी दिशा धारा को बदल देने वाला है और इनमें से बहुत सारे लोगों के नाम इतिहास से मिटा देने वाला है, ठीक है। हालांकि इतिहास में आज भी उनका नाम है, लेकिन नाम का मतलब है कि उनकी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी सांस्कृतिक चीज़ें हमें नहीं पता हैं, है ना। क्यों? यूरोपियंस की वजह से, क्योंकि यूरोपियन की वजह से हमें इनके बारे में पता चल रहा है ना, इनके खुद के होने की वजह से हमें इनके बारे में नहीं पता चला, क्योंकि इनका दुनिया के साथ में उतने बड़े लेवल में कांटेक्ट नहीं था। जैसे आप इंडिया की बात करें तो अब भारत का इतिहास यूरोपियंस ने बदलने की कोशिश जरूर करी, लेकिन अब भारत का इतिहास है, इतनी आसानी से छोटा सा यूरोप अगर बदल देता तो फिर काहे। तो भारत अपने आप में इतना मजबूत है, हड़प्पा की सभ्यता मेसोपोटामिया के बराबर की थी, है ना, बल्कि उनसे कहीं ज़्यादा विकसित थी। तो जब खोजा भी गया तो फिर समझ में आ गया कि अच्छा हम तो इतने पुराने हैं, कार्बन डेटिंग और साइंटिफिक टेक्निक्स तो झूठ नहीं बोल रही थी, तो हमारे इतिहास को दबाना उनके संभव की बस की बात नहीं थी, उनके लिए संभव नहीं था। बट इनके इतिहास को बहुत कुछ ये इतिहास बना गए, है ना। The people of southern America and the Caribbean, जिनकी हम बात कर रहे थे, एज़टेक्स और जो ट्राइब्स हैं, ये सारे लोग यूरोपियंस के अस्तित्व से बिल्कुल भी क्या थे, वाकिफ नहीं थे। इन्हें कोई जानकारी नहीं थी कि ऐसे यूरोपियंस लोग रहते हैं जो फ्यूडल व्यवस्था में अपने आप को इस समय किसी तरीके से एडजस्ट किए हुए हैं, है ना। रोमन एम्पायर जैसा कुछ था, ये कुछ नहीं जानते ये लोग, है ना, उससे अनटच्ड हैं। और इनको इनके अस्तित्व का पता तब चला जब अटलांटिक ओशन को पार करके <clears throat> यूरोपियंस बड़ी-बड़ी नावों में सवार होकर इन कैरेबियन और सदर्न अमेरिकन आइलैंड्स की तरफ बढ़ने शुरू हुए और पहुंच गए, है ना। तो हमारा जो नॉर्दर्न अमेरिका का हिस्सा है, ठीक है, मान लो एक तरीके से अगर देखें, ठीक है, तो आप देखोगे कि ये नॉर्दर्न अटलांटिक ओशन हो गया आपका, ये सदर्न अटलांटिक ओशन हो गया आपका, ठीक है, कैरेबियन आइलैंड हो गए यहाँ पे ये आपके, ठीक है, Greater Antilles, Lesser Antilles, Bahamas और ये सब जो है वो आपकी। तो अब यहाँ पर नॉर्दर्न अमेरिका जो है हमारा, सदर्न अमेरिका, मैक्सिको और ये सब जो है इनके कॉलोनाइज होने का समय आ रहा है, इनके उपनिवेश बनने का समय आ रहा है धीरे धीरे। तो ये लोग अपने ही जीवन में मस्त और इन्हें ज़्यादा पता नहीं है अभी, ठीक है, यूरोप के बारे में। और अब समय आएगा जिससे यूरोप के लोगों को इनकी जानकारी होगी और इनको यूरोप के लोगों की जानकारी होगी। क्लियर है? अब इन समुद्री यात्राओं में सबसे महत्वपूर्ण रोल जिस चीज ने प्ले किया वो थी मैग्नेटिक कंपास के डिवाइस। अब वो कैसे कैसे डेवलप हो रही है उसके बारे में ज़्यादा डीप में नहीं जा रहे, लेकिन मैग्नेटिक कंपास हमें पता है। अब आपको भी पता है कि अर्थ जो है वो मैग्नेटिक फील्ड से लेस है। हमारा जो अर्थ है उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड है। अर्थ अपने आप में एक तरीके से चुंबक है और ये मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इस तरीके से काम करता है, ठीक है। तो मैग्नेटिक कंपास का जो एवोल्यूशन है, मैग्नेटिक कंपास का जो विकास है, उसको यूरोपियंस के नज़र से आप देखोगे तो वो लगभग इटली में थर्टीन सेंचुरी के आसपास ट्रेस होता है। लेकिन उसके पहले भी ऐसा माना जाता है कि यूरोपियंस जब हज़ार शताब्दी के आसपास थे, उस दौरान भी एशिया में कंपास का इस्तेमाल हो रहा था, ठीक है। चाइना वगैरह में इसके ट्रेसेस मिलते हैं, ठीक है। तो कंपास की वर्किंग मेथोडोलॉजी बहुत सिंपल से है, है ना, कि आपको एक पुराना जो कंपास होता था उसको पेपर पीस के ऊपर निडल लगाई जाती थी और मैग्नेटिक जो अर्थ का फील्ड है उसके हिसाब से उसको रखा जाता था, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड जो है उसमें जब आप उसको रखेंगे तो उसकी जो निडल है वो मैग्नेटिक फील्ड के हिसाब से नॉर्दर्न डायरेक्शन की तरफ सेट होगी और इसके हिसाब से आप दिशाएं जो है, है ना, वो ज्ञात कर सकते हैं। तो यही मैग्नेटिक डिवाइस जो है, या मैं कह दूं मैग्नेटिक जो कंपास है, है ना, इसने हेल्प किया लोगों को कार्डिनल पॉइंट्स को, नॉर्दर्न सदर्न, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड के बेसिस में जो कार्डिनल पॉइंट्स हैं, ठीक है, इनको आइडेंटिफाई करने में हेल्प किया, है ना। और अब अभी जो यूज़ हो रहा था शुरू में वो टॉलमी का मैप यूज़ हो रहा था, जिसको अभी हम देखेंगे वीडियो में। धीरे धीरे जैसे जैसे ज्योग्राफिकल एडवांसमेंट्स होंगे, साइंटिफिक एडवांसमेंट्स होंगे, वैसे वैसे प्रॉपर कार्डिनल पॉइंट्स को डिवाइड किया जाएगा, प्रॉपर मैपिंग शुरू हो जाएगी पूरे दुनिया की, जैसे जैसे और ये लोग आगे बढ़ते चले जाएंगे, है ना। और इसके बाद मैप की टेक्निक्स में भी डेवलपमेंट होंगे। अभी कंफर्म हो जाएगा कि पृथ्वी जो है वो गोल भी है, गोल ही है, भी नहीं है, है ना। तो उस हिसाब से हमारे डिवाइसेस भी और एडवांस होने वाली हैं। आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास, ठीक है, <clears throat> इस मैग्नेटिक कंपास का इस्तेमाल हमारे यूरोपियंस ने समुद्री यात्राओं का, आ, इस, समुद्री यात्राओं को करने के लिए इस्तेमाल कर दिया था, ठीक है। यानी उनका इस्तेमाल समुद्री जो अनएक्सप्लोर्ड एरियाज हैं उन अनएक्सप्लोर्ड एरियाज को ढूंढने के लिए कर दिया था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। <clears throat> क्योंकि अब ज़रूरी चीज़ें थी कि ऐसे क्षेत्रों को ढूंढा जाए जो अननोन है। इनके पीछे बहुत सारे कारण हैं, वो सारे कारण आपको पता चल जाएंगे वीडियो में। धीरे धीरे जैसे जैसे हम वीडियो में आगे बढ़ रहे हैं तो हम उन अननोन रीजंस के बारे में बात करेंगे जो अनएक्सप्लोर्ड एरियाज को एक्सप्लोर करने में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है, जो अनएक्सप्लोर्ड एरियाज को एक्सप्लोर करने में हेल्प कर रहे हैं। चलो अब धीरे से हमारे यूरोप के जो लोग हैं इन्होंने बड़ी बड़ी नावों में बैठ के पहले तो शिप्स का, शिप बिल्डिंग का काम शुरू हुआ और शिप बिल्डिंग जो है वो अपने परफेक्शन की तरफ पहुंची, बड़ी बड़ी शिप्स का फॉर्मेशन किया गया और इन बड़ी बड़ी शिप्स में धीरे से <clears throat> जो सामान इन्हें सेल करना होता था या जो भी इनकी ज़रूरी चीज़ों का भी सामान होता था, क्योंकि यात्राएं करनी है तो अब इन्हें तो खुद नहीं पता होता था कि कितनी लंबी यात्रा तक जाएंगे, कितने पर्टिकुलर डिस्टेंस को कवर करेंगे, कितना टाइम लग सकता है उन यात्राओं में, ठीक है। तो अपनी सुरक्षा वगैरह के उपकरण लेकर, क्योंकि कई बार हो सकता है हम जाएं और अचानक हमारे ऊपर आक्रमण हो जाए, तो हम नए जगहों को ढूंढने जा रहे हैं, वहाँ पर किस तरीके के लोग हैं यह भी तो कंफर्म नहीं है, तो अपने आप को डिफेंड करने के लिए जो भी इक्विपमेंट, जो भी हथियार हैं, जो भी वेपन्स हैं वो रखे इन लोगों ने, ठीक है। <clears throat> या फिर कई बार ऐसा भी हो सकता है कि अब हम नए एक्सप्लोरेशंस पे जा रहे हैं, दुश्मन देश नहीं चाहता, हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ के लोग नहीं चाहते कि ये लोग नए देशों को ढूंढ लें, क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ है यूरोप में, है ना। तो अब ये <clears throat> अपनी शिप में बाकायदा सारे रिसोर्सेज को लेकर बैठेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। क्लियर है? The circulation of travel literature and books on cosmography and geography created widespread interest. ठीक है, पंद्रहवीं शताब्दी में ये जो यूरोपियंस एक्सप्लोरेशंस पे जा रहे होते थे, इनको सहायता कौन दे रहा है, इनको मोटिवेशन उस चीज़ का कौन दे रहा है? तो सोशल और पॉलिटिकल और इकोनॉमिक मोटिवेशन तो है ही सही, लेकिन उसके साथ साथ उस ज़माने में जो लिटरेचर अवेलेबल है, जो साहित्य अवेलेबल है, वो भी इनको मोटिवेट कर रहा था, क्योंकि बहुत कुछ इनको ज्योग्राफिकल लोकेशंस जो हैं या <clears throat> जो कॉन्टिनेंट्स का डिस्ट्रीब्यूशन है, आप टॉलेमी का मैप देखेंगे तो उसने ही बहुत कुछ जो कॉन्टिनेंटल एक्सपांशन है अर्थ में उसको मैपिंग कर दिया था, उसको दिखा दिया था, ज्योग्राफिकल तरीके से दिखा दिया था, उसका डिस्ट्रीब्यूशन दिखा दिया था। क्लियर है? टॉलमी का मैप कुछ इस तरीके से था। ये लगभग फिफ्टीन सेंचुरी के जो लास्ट का समय है उस दौरान आपको देखने को मिलेगा। अब उसमें आप देख सकते हो कि एक बहुत सिंपलिस्टिक क्लासिफिकेशन किया है कॉन्टिनेंट्स का टॉलमी ने। ये पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास का मैप है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सो टॉलमीज की जो बुक थी, टॉलमी आपको पता है कि बहुत बड़े इनिशियल कंट्रीब्यूटर हैं ज्योग्राफी के फील्ड के। भूगोल में जो आज के डेट में हम पढ़ रहे हैं वो शुरुआत कौन कर रहा है? टॉलमी कर रहा है, और बाद में फिर इसमें बहुत सारे लोग हैं जो जुड़ते चले गए। तो Ptolemy was one of the biggest contributor, है ना। उसके पहले भी आपको नाम मिलेंगे और साइंटिस्ट के और फिलोसोफर्स के, क्योंकि पहले फिलोसोफर्स ज़्यादा होते थे, है ना, साइंटिस्ट कम होते थे, क्योंकि वो ऑब्जर्वेशन नहीं करते थे, एक्सपेरिमेंट्स उतने बड़े लेवल पे नहीं करते थे। तो उनके पहले भी, टॉलमी के पहले भी लोग मिलेंगे आपको। बट यहाँ पे टॉलमी जो है <clears throat> उसकी जो ज्योग्राफी है, ठीक है, जो लगभग लगभग एकदम फोर्टीन सेंचुरी के एकदम शुरुआती समय पे लिखी गई थी, और फोर्टीन सेंचुरी के एकदम शुरुआती समय में जब ये लिखी गई थी तो बाद में फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास लोगों ने इसको एज अ रेफरेंस मटेरियल इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। और अब चूंकि प्रिंटिंग प्रेस वगैरह आ चुका था तो प्रिंटिंग प्रेस में इन बुक्स को प्रिंट करके इस मैप को इस्तेमाल किया गया, वाइडली रीड किया। जो एक्सप्लोरर्स थे, जो बहुत सारे लोग अलग-अलग जगहों को ट्रेस या एक्सप्लोर करना चाह रहे थे, वो इस बुक को, टॉलमी की बुक को पढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये क्या कह रहा था, टॉलमी ने अपने इस ज्योग्राफिकल मैप में कुछ कंट्रीज हैं, ठीक है, जैसे इजिप्ट वगैरह है, और दुनिया के बाकी जगहों को लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स के हिसाब से बाइफर्केट कर रखा। लेकिन आज के लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स टॉलमी की बुक या टॉलमी की ज्योग्राफी के लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड से काफी डिफरेंट होते थे, ध्यान रखिए, क्योंकि उस जमाने में जो कार्डिनल्स हैं, या मैं कहूं कि लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल जो क्लासिफिकेशन है वो इतने डीप में नहीं था, या एग्जैक्ट लोकेशन जो है वो बड़ा मुश्किल होता था आइडेंटिफाई करना। क्लियर है? तो उस जमाने में उसने जो अरेंज किया था वो आप देख सकते हैं कि बहुत छोटे से एरिया में अरेंज किया हुआ है कॉन्टिनेंट्स को। क्लियर है? <clears throat> अब टॉलेमी जो है वो बेचारा है भी तो इतने पुराने समय का, ठीक है। चलो <clears throat> ये बेसिकली इजिप्ट को बिलोंग करता था, ठीक है। <clears throat> इसमें जो कॉन्टिनेंट्स मेंशन किए गए थे वो तीन कॉन्टिनेंट्स मेंशन किए गए थे, यूरोप, एशिया और अफ्रीका, ठीक है। अमेरिकन कॉन्टिनेंट का जिक्र भी नहीं था, इसलिए अमेरिका के कॉन्टिनेंट से ज्यादातर लोग वाकिफ भी नहीं थे कि अच्छा अमेरिकन कॉन्टिनेंट जैसा कुछ है भी। तो शुरुआत में चूंकि अब आप देखोगे भी तो आपको आपका जो आ, मैं कह दूं जो ईस्टर्न हेमिस्फीयर का हिस्सा है, तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर के हिस्से में आपको ज़्यादातर जो कंट्रीज दिखेंगी वो यही दिखेंगी। एशिया का पूरा हिस्सा दिख जाएगा आपको, अफ्रीका का हिस्सा दिख जाएगा, यूरोप का वेस्टर्न हेमिस्फीयर में अब यूरोप तो है ही सही, तो यूरोप का जिक्र तो है ही सही, लेकिन इधर अटलांटिक ओशन से के पार आकर इन जो नॉर्दर्न और हमारे सदर्न अमेरिकन एरियाज हैं, कॉन्टिनेंट्स हैं, इनको एक्सप्लोर नहीं किया गया था अभी तक, इनके बारे में लोगों को पता नहीं था बिल्कुल भी, ठीक है। तो टॉलमी एज अ रेफरेंस इस्तेमाल होगा, और <clears throat> यहां से जब लोग निकलते थे तो ये देखो, ये पूरा अब ये बड़ा विशाल सागर पड़ता है यहाँ पे, ये अटलांटिक ओशन का इलाका हो गया हमारा, यूरोप हो गया, अफ्रीका हो गया, और इधर ग्लोब में आप देखेंगे तो एशिया हो गया आपका। तो यहां पे क्या था कि यूरोपियंस को अभी तक अटलांटिक ओशन के एरिया का आइडिया नहीं था, या अटलांटिक के पहले का या अटलांटिक के आसपास का जो मेन लैंड है उसका बिल्कुल भी आइडिया नहीं था, ठीक है। <clears throat> कितना दूरी तय करनी है, कितने दिन में ये सफर तय हो जाएगा, इसके बारे में अनभिज्ञ थे, इस ये पूरा अननोन था भी यूरोपियंस को, ठीक है। और ज्यादा से ज्यादा क्या है, अब जो मैपिंग है उस मैपिंग में ये लोग जब यूरोप से निकलेंगे, ठीक है, तो यूरोप से आएंगे तो यहाँ इबेरियन इबेरियन पेनिनसुला हो गया आपका, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, ये कंट्रीज, ठीक है, स्पेनिश लोगों ने इसे नाम दिया था इबेरियन पेनिनसुला बेसिकली, ठीक है। तो <clears throat> पोर्तुगीज और बेसिकली स्पेनिश लोगों ने नाम दिया था इसे इबेरियन पेनिनसुला, क्योंकि पोर्तुगीज और स्पेनिश जो है वो दो ही लोग हैं जो एक्सप्लोरेशंस में सबसे ज्यादा इंटरेस्ट रखेंगे। उसमें भी स्पेन है जो शुरुआत ही करेगा इस चीजों की, इन चीजों की, मतलब स्पेन कह सकते हैं become the leader in the sea voyage, समुद्री यात्राओं में एक तरीके से लीडरशिप का रोल प्ले करेगा, ठीक है ना। <clears throat> तो ये लोग क्या कहते थे, ये लोग इस क्षेत्र को ओल्ड वर्ल्ड के नाम से या प्राचीन दुनिया के नाम से बुलाते थे, ठीक है। <clears throat> मतलब इबेरियन पेनिनसुला के बाद का जो इलाका है और इबेरियन पेनिनसुला के बियॉन्ड जो इलाका है उसे एक लोग कहते थे ओल्ड वर्ल्ड का इलाका या प्राचीन दुनिया का इलाका। और ये ओल्ड वर्ल्ड जो होता था ये इन्हें अननोन था, अभी ये इनके लिए अभी बिल्कुल एक्सप्लोर्ड नहीं था। तो आप देखेंगे कि यहाँ से फिर आगे अब पेनिनसुला जो है हमारा इबेरियन पेनिनसुला है ना, यहाँ से ये लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है, और फिर यूरोप की तरफ आएंगे, सॉरी अफ्रीका की तरफ आएंगे और अफ्रीका से फिर उधर भी जाएंगे। लेकिन यहाँ से कुछ हमारे जैसे कोलंबस वगैरह जो भाई साहब हैं इबेरियन पेनिनसुला से जो है वो इस तरफ पहुंच जाएंगे। क्लियर है? तो इधर जब पहुंचेंगे तो इनको मिल गया कि हमारा अमेरिका। तो ये अब ढूंढने तो निकले तो क्या इंडिया एक तरीके से, मतलब पूर्वी देशों को ढूंढने के लिए निकलेंगे ना, लेकिन गलती से पहुंच गए कुछ और इलाकों में। कोई बात नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसके पहले ये जो इलाके हैं वो एक्सप्लोर्ड नहीं थे, है ना। देखो हमारे जो इस्लामिक इन्वेजन्स हुए, मंगोल इन्वेजन्स हुए, है ना, इनके थ्रू बहुत सारा जो इलाका है वो इंडिया की तरफ का वो एक्सप्लोर्ड था पहले से। और आप कह दो कि यूरोपियंस को जरूर नॉलेज नहीं है, ठीक है, लेकिन आप ये देख रहे हो पैसिफिक ओशन का जो इलाका है हमारे अटलांट ये अमेरिकन कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न का, इसके एडजेसेंट तक का इलाका काफ़ी कुछ एक्सप्लोर्ड था। अब ये देखो जो अरबीज हैं, जो चाइनीज़ हैं, इंडियंस, हमारे इवन चोला डायनेस्टी से इंडिया को अगर आप ट्रेस करना चाहोगे तो यहाँ से ये पूरा, ये जितने भी छोटे-छोटे आपको आइलैंड्स दिख रहे हैं, मले, मलाया वगैरह ये सब, मलेशिया और ये सब, ये जितने आइलैंड्स दिख रहे हैं साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के, है ना, यहाँ तक तो चोल किंगडम्स के जो है वो एक्सपीडिशंस होते रहते थे। तो ये मैक्सिमम इलाका यहाँ तक का एक्सप्लोर था ही। और धीरे-धीरे हमारी जो फोर्टीन सेंचुरी, थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी तक का समय है, यहाँ पर आप देखोगे तो <clears throat> ये एरियाज हैं जिन्हें हमने नाम दिया है क्या, पॉलिनेशिया। सो पॉलिनेशियन कंट्रीज जो हैं जैसे न्यूजीलैंड वगैरह ये कंट्रीज हो गई, ठीक है, माइक्रोनेशिया, तो पुराने ज़माने में ये नाम दिया जाता था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पॉलिनेशियन कंट्रीज, ठीक है ना, है ना। तो पॉलिनेशियन कंट्रीज जो हो गई आपकी यहाँ पे फ्रेंच पॉलिनेशिया और ये जो ये न्यूजीलैंड और ये सारी जो है इस ये जो ट्रायंगल दिख रहा है आपको, इसे हम कहते थे पॉलिनेशिया एक्चुअल में। तो ये पॉलिनेशिया और माइक्रोनेशिया का जो एरिया है ये काफ़ी कुछ इन लोगों के द्वारा ऑलरेडी एक्सप्लोर कर लिया गया था, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारी मेजर क्रॉसिंग्स वगैरह थी जिनको एशियंस लोग जानते थे। हाँ, यूरोपियंस से ये लोग जो है वो काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो छुपी हुई हैं अभी, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। तो शुरुआत में हमारे 11वीं शताब्दी के आसपास नॉर्वे से, है ना, जो वाइकिंग्स का जिक्र आपने पढ़ा है आप आपके पिछले चैप्टर्स में, तो वाइकिंग्स जो है बेसिकली नोमैडिक ट्राइबल्स थे, किंग्स थे, है ना। ये लोग जो है ये नॉर्थ अमेरिका में 11वीं शताब्दी के आसपास पहुंच चुके थे पहले एक बार, है ना। अब इन्होंने उस समय इसको इतना एक्सप्लोर नहीं किया, उस समय इनको इतना एक्सप्लोर नहीं किया था और उतने एविडेंसेस भी नहीं मिलते हैं। लेकिन पहली बार हमारे वाइकिंग जो हैं, है ना, ये बेसिकली कौन लोग होते थे, ये प्लंडरर्स होते थे, है ना, और आपको पता है सी पायरेट्स हैं, डाकू तरीके के लोग हैं, है ना। ये लोग इस एरिया में इलेवेंथ सेंचुरी के आसपास आए थे नॉर्थ अमेरिका में। अब यूरोपियंस ये जो एज ऑफ एक्सप्लोरेशन शुरू कर रहे हैं, इस एज ऑफ एक्सप्लोरेशन के द्वारा ये एक नए समय को शुरू कर रहे हैं जिसमें बाकायदा ये लोग जब जाएंगे तो इनके कुछ इन्वेस्टमेंट्स होंगे वहां पे, क्योंकि अब ये वाइकिंग्स वगैरह जब आए थे तो ये आए और रेड वगैरह करके या फिर लोकल लोगों को लूट के और जो भी उनको संसाधन मिले उससे वो चले गए, क्योंकि उस जब आप नॉर्दर्न पार्ट से आएंगे तो नॉर्दर्न अटलांटिक ओशन को पार करके आपको अमेरिका आना थोड़ा सा ईजी पड़ जाएगा। सदर्न अमेरिका का हिस्सा अभी भी अनएक्सप्लोर्ड था इनके लिए। चलो, तो अब ये जो समुद्री क्वेस्ट हैं, मैरीटाइम क्वेस्ट्स हैं, यानी ये जो समुद्री अब यात्राएं शुरू हो रही हैं और इनके पीछे ये जो एक्सप्लोरेशंस हैं, है ना, तो इनके पीछे क्या क्वेश्चन है, इनके पीछे जिज्ञासा क्या है, उसको हम समझते हैं, ठीक है। तो यूरोपियंस ये जो मैरीटाइम क्वेस्ट या जो क्यूरियोसिटी आ रही है इनके अंदर, है ना, इस क्यूरियोसिटी के पीछे, इस जिज्ञासा के पीछे, इस क्यूरियोसिटी के पीछे कुछ ना कुछ मोटिव्स थे। ये मोटिव्स आप ब्रॉडली तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है, social, economic, economic, religious and political, not social. इनके कुछ इकोनॉमिक बेनिफिट्स हैं, इनको अपने रिलीजन को भी स्प्रेड करना है। जब कोलंबस निकल रहा है तो आप देख रहे हैं वो चर्च से भी परमिशन ले रहा है। जो एरिया एक्सप्लोर होगा उस एरिया में चर्च के जो अधिकारी हैं, चर्च के जो ऑफिसर्स हैं, पोप, बिशप, वो जिन लोग इस एरिया को खोजेंगे, है ना, उन्हें कुछ ना कुछ डेजिग्नेशंस ग्रांट करेंगे। जैसे कोलंबस कहेगा कि भाई अगर मैं खोजता हूँ कोई एरिया तो मुझे वहाँ का गवर्नर का पद चाहिए, मैं वहाँ पर सुप्रीम अथॉरिटी के तौर पर रूल करूंगा और किंग को रिपोर्ट करूंगा डायरेक्टली। और चर्च जो है उसको ये वादा करेगा कि ठीक है, चर्च ही नहीं वहाँ का राजा भी स्पेन का वादा करेगा कि ठीक है। तो एक तरीके से कुछ ना कुछ पॉलिटिकल मोटिव्स होते थे, नए एरियाज को खोजना है तो वहाँ के जो रिसोर्सेस होंगे उनको हम एक्सप्लॉइट करेंगे, अपनी चीज़ों को वहाँ पर सेल करेंगे, क्योंकि अब हमारे यहाँ भी जो भी इंडस्ट्रीज में प्रोडक्ट्स हो रहे हैं उनको भी हमें नई जगह पर खपाना है, नई जगह पर सेल आउट करना है। तो इकोनॉमिक एक्सप्लोरेशंस है, गोल्ड वगैरह की तलाश है, ठीक है, स्पाइसेस की तलाश है ही है, रिलीजियस मोटिव भी है, धर्म का भी प्रचार करना है, ठीक है, और पॉलिटिकल मोटिव्स तो है ही हैं। तो बेसिकली ये तीन मोटिव्स थे, तीन उद्देश्य थे जिन उद्देश्यों को लेकर ये समुद्री यात्राएं शुरू होंगी, ध्यान रखिएगा। और इनको एक एक करके थोड़ा सा और इलेबोरेट कर दूं अगर मैं, तो इकोनॉमिक रीजन में आपको पता है कि यूरोप का ये जो समय था, है ना, स्पेशली पंद्रहवीं शताब्दी, फोर्टीन और फिफ्टीन सेंचुरी के मिड का जो समय था, यूरोप बहुत सारे इकोनॉमिक अप एंड डाउन से गुजर रहा था। यूरोप में क्लाइमेटिक चेंजेस भी हो रहे थे। यूरोप में क्लाइमेटिक चेंजेस के साथ साथ एग्रीकल्चरल जो आउटपुट है वो अपने सबसे लोवेस्ट लेवल पर था। डेथ और डिजीजेस फैल रही थी यूरोप में इस ज़माने में, और इन डेथ और डिजीजेस के बीच यूरोप सस्टेन करने के लिए अपनी घटती पॉपुलेशन को जो है वो जिंदा रखने के लिए लोगों को एटलीस्ट सबसिस्टेंस के लेवल पर, लाइवलीहुड के लेवल पर भोजन उपलब्ध कराने के लिए संघर्ष कर रहा था, ठीक है। तो ये वो समय था यूरोप की जब इकोनॉमी बुरी तरह से प्रभावित थी, ध्यान रखना, डिक्लाइन फेज चल रहा था यूरोप की इकोनॉमी में, ठीक है, फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ सेंचुरी के बीच में। तो मैंने कहा ना कि ये वो समय है जब बीमारियां फैली थी। डेथ का नाम, ब्लैक डेथ का नाम आपने ऑलरेडी सुन रखा है, जो प्लेग है, है ना, प्लेग की बीमारी फैली हुई थी इसी में, और पॉपुलेशन जो है बुरी तरीके से यूरोप की जो है वो ड्रास्टिकली डिक्रीज हो रही थी। और <clears throat> यूरोप में ट्रेड के कमी की वजह से करेंसी का जो फ्लो है वो भी बहुत कुछ अपने डिक्लाइन फेज पर था। तो यूरोप को अब क्या है, सोने की, गोल्ड की रिक्वायरमेंट थी, सिल्वर की रिक्वायरमेंट्स थी, ठीक है ना, <clears throat> जो कि यूरोपियन कॉइन्स को बनाने के लिए यूज किए जाएं, क्योंकि गोल्ड और सिल्वर वहां पर बहुत शॉर्टेज में था। सिल्वर वगैरह कुछ कुछ था, ऑस्ट्रिया वगैरह से आता था, लेकिन अब वहां पर भी बहुत कुछ कम हो गया था। आपने पढ़ा था कि इसके पहले वाली जो इकोनॉमिक क्राइसिस आई थी यूरोप में, उसमें सिल्वर की भी शॉर्टेज पड़ गई थी। तो यूरोप बड़ी भारी इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रहा था, है ना। <clears throat> इसके अलावा यहाँ पर क्या है, इसके अलावा कुछ और रीजन है, ये तो प्रॉब्लम्स थी ही, है ना। <clears throat> ट्रेड को सपोर्ट करने के लिए इनको क्या चाहिए था कि इटालियन स्टेट्स जो हैं, इटालियन स्टेट से जो कैपिटल एक्यूमुलेट हुई है, है ना, उनको ये कुछ थोड़ा बहुत इस्तेमाल कर रहे थे, क्योंकि वही एकमात्र अभी ट्रेड का इनके पास साधन बचा हुआ है, इसके अलावा कुछ बचा नहीं हुआ है। इटालियन स्टेट्स के थ्रू जो अभी सिल्क रूट वाला एरिया है वहां से कुछ ना कुछ ट्रेड हो रहा था। इनको अब अभी अभी अपना रूट एस्टैब्लिश करना, अपना रूट स्थापित करना होता था, ठीक है। <clears throat> तो उसकी वो कोशिश कर रहे थे। चलो, सो इस लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड जो कि ये वाले रूट से हो रहा है, है ना, इसका अब डिक्लाइन फेज इनके लिए है, ये अपने पतन पर है, क्योंकि यहाँ पर लगभग हमारा ऑटोमान एम्पायर है और ऑटोमान एम्पायर की वजह से भी कुछ ट्रेड में इम्बैलेंसेस पैदा हो रहे थे। यूरोपियंस के लिए ट्रेड करना थोड़ा महंगा भी हो रहा था, है ना, कैपिटल उनके पास, पूंजी उनके पास थी नहीं, और इतने बड़ी समुद्री यात्राएं करना, है ना, लैंड रूट और फिर सी रूट और फिर उसके बाद आपको एशिया पहुंचना, बीच में बहुत सारे मीडिएटर्स के थ्रू व्यापार करना। तो अब ये चाह रहे थे कि डायरेक्ट ट्रेड रूट एस्टैब्लिश हो जाए, ठीक है, <clears throat> और उससे थोड़ा सा इनको फायदा निकलना शुरू हो जाएगा, ध्यान रखना, क्लियर है। तो ये लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड रूट जो है आ, आपको इसकी हिस्ट्री लगभग पता होगी क्योंकि हमने an empire across three continent में भी इसका जिक्र किया, और अभी आपका जो इसके पहले वाला सिस्टम है, इसके पहले वाला जो वीडियो है उसमें भी हमने इसके बारे में जिक्र करा है कि किस तरीके से जो सिल्क रूट का हिस्सा है वो धीरे से उसका पतन हुआ था, है ना। सिल्क रूट का जो हिस्सा है वो आपने मंगोल वाले चैप्टर में देख रखा है, तो मैप जो है वो भले ना दिखाऊं मैं, लेकिन एशिया से यूरोप को वो कनेक्ट करने वाला ट्रेड था, ट्रेड रूट था, ठीक है, जिसमें आपका मिडिल ईस्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता था, क्लियर है। और अभी क्या था कि ये जो मिडिल फिफ्टीन सेंचुरी का जो शुरुआती दौर था, फिफ्टीन सेंचुरी के शुरुआती दौर में हमारा जो कॉन्स्टेंटिनोपल है ये पूरी तरीके से तुर्कों के कब्जे में चला गया था। तुर्क जो है वो उनके कब्जे में ये पूरी तरीके से चला जाएगा, और जब तुर्कों के कब्जे में होगा पूरी तरीके से तो ये ट्रेड इंबैलेंस एस्टैब्लिश हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। यानी ट्रेड में ये तुर्क जो है वो अब प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे थोड़ा सा। अब इटालियंस जो है वो तुर्क के साथ मिलकर ट्रेड तो कंप्लीट कर लेते थे यूरोप में, ये जो हमारे इटालियन शहर हैं इनके कंट्रीब्यूशन को इग्नोर कभी किया ही नहीं जा सकता, क्योंकि ये रोमन्स के ज़माने से बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पोर्ट रहे हैं और ये इनकी स्ट्रैटेजिक लोकेशन भी ऐसी थी कि इनको इग्नोर किया नहीं जा सकता था। अब इटालियंस तो तुर्कों के साथ में ट्रेडिंग रूट जो है वो एस्टैब्लिश कर दे रहे थे, ठीक है, लेकिन अब इस ट्रेड में जो तुर्क हैं ये अच्छे खासे टैक्सेस इंपोज करते थे, बड़े भारी मात्रा में कर जो है वो वसूला करते थे, क्लियर है। अब इस ट्रेड के दौरान इटली से जब बाकी यूरोप के जगहों पर सामान जाएगा तो महंगा हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, और उनको इसकी बढ़ी हुई कॉस्ट पे करनी पड़ेगी। इस कॉस्ट को पे करने के लिए हमारा यूरोप का, वेस्टर्न यूरोप का हिस्सा, यूरोप की बात जब मैं कर रहा हूं तो अब यूरोप में वेस्टर्न ईस्टर्न, क्योंकि कॉन्स्टेंटिनोपल की जो बात करी वो ईस्टर्न यूरोप का हिस्सा हो गया, तो वेस्टर्न यूरोप का हिस्सा हमारा जो है वो लगभग इतने इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी के दौर में नहीं था कि वो इस ट्रेड में अब बाकायदा उसी लेवल पर पार्टिसिपेट करे जैसे पहले कर रहा था, है ना। <clears throat> तो अब इसलिए इनको जरूरत महसूस होगी, देखो, है ना, कि हम अल्टरनेट ट्रेड रूट एस्टैब्लिश करें और अल्टरनेट ट्रेड रूट एस्टैब्लिश करके इन एशियन कंट्रीज को वापस से फाइंड आउट करें, और जब हम वापस से फाइंड आउट कर लेंगे अपने अल्टरनेटिव रूट को, तो जिसमें हमारी खुद की मोनोपोली होगी, अब उसमें हम अपने तरीके से व्यापार करेंगे, इंडिपेंडेंट ट्रेड करेंगे, ध्यान रखिएगा, क्लियर है। चलो, इसके साथ साथ क्रिश्चियन जो हमारे मिशनरी हैं, क्रिश्चियन हमारे जो आ, लीडर्स हैं, ये लोग भी इन सी वॉयेजेस को क्या करेंगे, इन एडवेंचर्स को प्रमोट करेंगे, है ना, रिवॉर्ड वगैरह देके, उनको प्रॉमिसेस वगैरह देके, ठीक है, कि भाई ऐसा है कि आप <clears throat> इन सी वॉयेजेस पर जाइए, क्लियर है। तो इस तरीके से ये कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन होगा। तो इकोनॉमिक रीजन हुआ, रिलीजियस रीजन हो गया, पॉलिटिकल रीजन है ही है, क्रूसेड्स वगैरह जो है, धर्मयुद्ध वगैरह जो हुए थे, है ना, तुर्कों के अगेंस्ट में। तो यही वो समय है जब हमारे कॉन्स्टेंटिनोपल पर जब तुर्कों का कब्जा हो गया तो बाद में यूरोपियन जो फ्यूडल्स हैं वो इन एरिया को फ्री कराने की भी सोचेंगे, तो क्रूसेड्स वगैरह शुरू होंगे जिससे रिलीजियस वॉर की सिचुएशन होगी। और इस रिलीजियस वॉर के दौरान हमारा ये जो यूरोप का ट्रेड हिस्सा है, है ना, यूरोप का ये जो व्यापारिक हिस्सा है ईस्टर्न वाला, तो इससे वेस्टर्न यूरोप का भी थोड़ा सा कांटेक्ट होगा, उनको भी लगेगा यार एशिया के साथ ट्रेड थोड़ा सा ज़्यादा फायदेमंद है, और ख़ासकर जो मसाले वगैरह आते हैं वहाँ से उसकी हमें रिक्वायरमेंट है मीट वगैरह को प्रिजर्व करने के लिए, उस क्लाइमेटिक कंडीशन में मीट को प्रिजर्व करना, मेडिसिन्स वगैरह के लिए बहुत ज़्यादा स्पाइसेस की रिक्वायरमेंट होती थी। तो ये कुछ एप्लीकेशंस थे जो इनको <clears throat> अट्रैक्ट कर रहे थे, जो इनको फोर्स कर रहे थे एशिया की तरफ आने के लिए, क्लियर है। तो इस तरीके से अब ये समुद्री यात्राओं का नया, नया दौर शुरू हो गया यहां से, ठीक है। चलो <clears throat> अब ट्रेड जो है वो पॉलिटिकल कंट्रोल के बिना तो होगा नहीं। व्यापार करने के लिए आपको राजे रजवाड़ों का जो आ, साथ है वो तो चाहिए, या मैं कह दूं कि पॉलिटिकल कंट्रोल के बिना ट्रेड पॉसिबल नहीं है। पहले पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए, पॉलिटिकल आपको इजाज़त मिलनी चाहिए, तो उसके बाद ट्रेड होगा सही कहीं, कहीं ना कहीं, ठीक है। तो यहां से एक नया कंसेप्ट आया कि देखो अगर हम कहीं पर व्यापार करने जाते हैं और उस जगह पर अपना पॉलिटिकल एक लीडरशिप या पॉलिटिकल ग्रैब करते हैं, उसको पॉलिटिकली वहां की लीडरशिप को ग्रैब करते हैं, राजनीतिक रूप से वहां पर अपना आधिपत्य जमाते हैं, है ना, तो ये कहीं ना कहीं क्या चीज करेगा, ये हमारे लिए थोड़ा सा हेल्पफुल रहेगा, क्लियर। खासकर ऐसी जगह हैं जहां पर थोड़ा सा <clears throat> क्लाइमेटिक चेंजेस भी हैं, क्योंकि अब यूरोप में वापस से ठंड वगैरह पड़ रही थी अच्छे खासे लेवल पर, तो थोड़ा सा कंपेरेटिवली वार्मर क्लाइमेट वाली कंट्रीज को ढूंढा जाए और उनको अपने कॉलोनी में कन्वर्ट किया जाए। कॉलोनी का मतलब सिंपल सी चीज़ है, वहाँ के पॉलिटिकल पावर को ग्रैब करना, वहाँ के पॉलिटिकल लीडरशिप को ओवरटेक करना, हाईजैक करना, ठीक है। तो जब पॉलिटिकल पावर को हाईजैक कर लेंगे आप तो रिसोर्सेज भी आपके, रिसोर्सेज आपके और रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने की पॉलिसीज भी आप बनाएंगे, ठीक है। तो कुल मिला के ट्रेड क्या है, ट्रेड जो है वो पॉलिटिकल कंट्रोल के बिना बिल्कुल अच्छे से नहीं हो पाएगा। चलिए, तो ये सारे कंसेप्ट्स यूरोपियंस ने लगाए दिमाग में, और अब ट्रेड वॉयेजेस या कहूं मैं जो सी वॉयेजेस का दौर है ये शुरू हो रहा है। इसमें कंट्रीब्यूशन किया हमारे सबसे पहले जो हेनरी है, जिसे हेनरी द नेविगेटर भी कहा जाता है, क्योंकि ये पुर्तगाल का उस समय राजकुमार है, ठीक है, प्रिंस है पुर्तगाल के, और चूंकि इन्होंने नेविगेशन टेक्निक्स में अच्छी खासी आ, कहें इनोवेशंस करी, नई चीजें ऐड करी, इसलिए इसे कहा गया हेनरी द नेविगेटर। आज का जो आप कंपास देख रहे हैं, इस कंपास में उस समय कोलंबस ने जो इस्तेमाल करा, ठीक है, उसको डिजाइन करने में हमारे इस पर्सन का ही बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, हेनरी द नेविगेटर का कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड को डिटेक्ट करने वाले जो कार्डिनल्स थे उनको इसने प्रॉपरली अरेंज करा, है ना, और उसी कंपास का इस्तेमाल करते हुए इसने सबसे पहले 1450 में वेस्ट अफ्रीका की एक सिटी थी, ठीक है, क्यूटा, जिस पे अटैक किया और यहां तक पहुंचना अभी इनके लिए एक नया अनुभव था, क्योंकि अभी अफ्रीका के इस कॉस्ट को ये एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे थे। मैंने कुछ देर पहले ही आपको इसी वीडियो में दिखाया कि जो इबेरियन पेनिनसुला का हिस्सा है, इबेरियन पेनिनसुला के हिस्से के आगे अभी ज़्यादा एक्सप्लोरेशंस नहीं हुए थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका इबेरियन पेनिनसुला का हिस्सा जो हो गया, उस इबेरियन पेनिनसुला के हिस्से से यहाँ से ये ज़्यादा अभी एक्सप्लोरेशंस नहीं हुए थे, ठीक है। अब जब हेनरी ने यहाँ पर अटैक किया, ठीक है, तो वेस्ट अफ्रीका के इस हिस्से पर, उसके बाद से और ज़्यादा एक्सपीडिशंस ऑर्गेनाइज किए गए और स्पेन के साथ साथ हमारे पुर्तगाली लोग जो हैं इन्होंने भी एक्सपीडिशंस करे, यानी अभियान करे। और पोर्तुगीज लोग जो है इन्होंने जब एक्सपीडिशंस करे तो ट्रेडिंग एक्सपीडिशंस में अफ्रीका के आगे तक का हिस्सा कवर किया। ये आप देख रहे हैं, ठीक है, अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट पर एक आपको क्षेत्र दिख रहा है, एक एरिया दिख रहा है जिसका नाम है केप बोजाडोर, ठीक है। So Cape Bojador was the area जहां पर पुर्तगाली लोग जो हैं वो ट्रेड एस्टैब्लिश कर रहे हैं हमारे। क्लियर है? तो अब आप देख रहे हैं कि धीरे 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 ये <clears throat> उस ट्रेड रूट को, अभी तो केप ऑफ गुड होप तक आएंगे, फिर केप ऑफ गुड होप से केप ऑफ हॉर्न तक आएंगे, फिर केप ऑफ हॉर्न से आगे इनको इंडिया और बाकी जो एशियन कंट्रीज हैं वो मिलेंगी। तो अभी इनका जो एक्सप्लोरेशन है वो बहुत आगे तक, बहुत बाद में जाएगा, है ना। <clears throat> चलो, तो केप बोजाडोर जो है जो अफ्रीका में, यहां से पोर्तुगीज ने ट्रेडिंग रिलेशन एस्टैब्लिश करे और शुरुआती दौर में अफ्रीकन्स जब ट्रेडिंग रिलेशंस एस्टैब्लिश हुए तो अफ्रीकन्स को एंसलेव किया गया, है ना। ये पश्चिमी क्षेत्र के जो अफ्रीकन्स हैं, है ना, इनको एंसलेव किया गया, यहाँ के लोगों को, इन एरियाज को अफ्रीका के कैप्चर कर लिया गया। जैसा कि जस्ट पहले अभी हमने चर्चा करी कि ट्रेड का जो फ्लोरिशमेंट है, ट्रेड का जो प्रॉस्पेरिटी है, वो पॉलिटिकल कंट्रोल के ऊपर डिपेंड करता है। अगर पॉलिटिकल कंट्रोल प्रॉपर एस्टैब्लिश नहीं होगा, है ना, तो आप ट्रेड को अच्छे से एस्टैब्लिश भी नहीं कर पाएंगे। तो कॉलोनी का जो कंसेप्ट है वो यहाँ से ही आता है। उपनिवेश भारत में आगे जाके दुनिया के बाकी देशों में जो आगे जाके हो रहा है, कैसे भारत गुलाम बन रहा है, कैसे बाकी के दुनिया के देश गुलाम बन रहे हैं, उसका कंसेप्ट यहीं से निकल के आया कि ट्रेड पॉलिटिकल कंट्रोल के ऊपर ही डिपेंड करेगा। चलो, तो <clears throat> इसके अलावा अफ्रीकन्स को इंस्लेव बनाने के अलावा यहाँ से बहुत सारी जो कीमती धातुएं हैं जैसे सोना वगैरह, इनको भी बड़े पैमाने पर लाया गया। और अब जो यूरोपियंस चाह रहे थे ये लोग उनको धीरे-धीरे प्रोवाइड करा रहे थे। कुल मिला के आप ये समझो कि हमारे अफ्रीकन्स जो हैं, हमारे अब आने वाले जो ट्राइबल्स हैं, वो यूरोप के इन एक्सप्लोरर्स की जो ग्रीड है उसको सॉल्व करेंगे या उसको सेटिस्फाई करेंगे। सॉल्व क्या करेंगे, उसको सेटिस्फाई करेंगे एक तरीके से। स्पेन में ये जो इकोनॉमिक ग्रीड है ये और ज़्यादा देखो कैसे। अब स्पेन में चूंकि जो सी वॉयजेस शुरू हो रही हैं वो स्पेन से ही शुरू हो रही हैं, देखो, यानी समुद्री यात्राओं का, एक्सप्लोरेशंस का या एज ऑफ डिस्कवरीज का जो दौर शुरू हुआ वो यहीं से शुरू हो रहा है। तो यहाँ पे जो इकोनॉमिक एक <clears throat> ग्रीड है लोगों के अंदर कि चलो है ना नए एरियाज को कॉन्कर भी करेंगे और वहां के नाइट्स लॉर्ड्स बनेंगे, है ना। वो फ्यूडल मेंटालिटी यूरोप की जो है वो अभी गई नहीं थी एक तरीके से, वो तो है ही सही। अब जमीन में यूरोप कम है तो वहां तो लॉर्ड्स ऑलरेडी बने हैं, तो अब नए नए लोगों में एम्बिशन है कि हम समुद्री महाद्वीपों के छोटे छोटे आइलैंड्स के लॉर्ड बनेंगे, वहां के नाइट्स बनेंगे। तो वहां पर <clears throat> लोगों के दिमाग में कुछ जो मेमोरीज हैं, कौन सी मेमोरीज, क्रूसेड्स की मेमोरीज, ठीक है, कि धर्मयुद्ध हुए थे तो उसमें यूरोप ने अरबों के ऊपर विजय प्राप्त करी ही थी। उसके अलावा दूसरी मेमोरी रिकॉन्क्विस्टा की भी थी। 1492 में, 1492 में क्रिश्चियन किंग्स जो हैं इन्होंने अरब के कॉन्टैक्ट्स, अरब के कंट्रोल से या अरबों के कंट्रोल से जो इबेरियन पेनिनसुला है उसको मुक्त कराया था, और इसी विजय को, इसी जीत को रिकॉन्क्विस्टा कहा जाता है। री का मतलब वापस, दो वर्डों से मिलकर बना हुआ है, री का मतलब वापस से, ठीक है, रिपीट कर रहे हैं वो, ठीक है, है ना, री का मतलब वापस से, कॉन्क्विस्टा वर्ड जो है इसका मतलब कॉन्कर कर रहे हैं, उस एरिया को जीत रहे हैं ना, उसकी विक्ट्री वहां से वो कनेक्ट कर रहे हैं अपनी। तो रिकॉन्क्विस्टा का मतलब ये 1492 में क्रिश्चियन किंग्स जो हैं वो अरबों के कंट्रोल से इबेरियन पेनिनसुला का जो हिस्सा है उसको वापस से मुक्त कराएंगे। तो वो एक कॉन्फिडेंस बढ़ाए हुआ था इन लोगों का, ठीक है। इस चीज ने निजी एम्बिशंस को, एम्बिशियसनेस जो है, लोगों की जो एम्बिशियसनेस है उसको और हवा दी, ठीक है। और नए पैटर्न शुरू हुए यूरोप में, इन पैटर्न को कहा गया कैपिचुलेशंस। कैपिचुलेशन क्या होता था? बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट होता था एक तरीके का। इसे आप मतलब कैपिचुलेशन का मतलब ही होता है एक तरीके का मिलिट्री या सिविल कॉन्ट्रैक्ट, ध्यान रखना, ठीक है। सो मिलिट्री या सिविल कॉन्ट्रैक्ट। तो इस कॉन्ट्रैक्ट में, इस तरीके के अनुबंध में होता क्या था, इस तरीके के कॉन्ट्रैक्ट या अनुबंध में होता यह था कि जो स्पेनिश किंग है हमारे, ये स्पेनिश किंग नई जो कॉन्कर्ड टेरिटरीज हैं उस पर अपनी सॉवरेनिटी या अपना स्वायत्त, स्वायत्त, ठीक है, सोवरेन, स्वायत्तता, एकदम इंडिपेंडेंट रूलर मानते थे, इंटरनल और एक्सटर्नल डिसीजन लेने में इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो सोवरेनिटी, अपनी स्वायत्तता यहां पर प्रदर्शित करते थे कि जिन जिन एरियाज को जीतेंगे अब वहां पर स्वायत्तता रहेगी और एक कॉन्ट्रैक्ट होगा जिसे जो भी व्यक्ति नई एरिया, नई टेरिटरी को एनेक्स कर रहा होगा, जीत रहा होगा, एक्सप्लोर कर रहा होगा, वहां पर स्पेनिश किंगडम को एक्सपांड कर रहा होगा, वहां उसको स्पेन का जो किंग होगा, स्पेन का जो राजा होगा, स्पेनिश जो किंग होगा, वो उसको टाइटल्स देगा और नई टेरिटरी में गवर्न करने के राइट्स देगा। ये कॉन्ट्रैक्ट्स अपने आप में ल्यूक्रेटिव थे, आकर्षक थे, जो बहुत सारे लोगों को समुद्री यात्राओं में जाने के लिए प्रमोट करेंगे। कोलंबस, वास्को डी गामा, और वास्को डी गामा तो पुर्तगाल से है, बट कोलंबस की बात करूं मैं, शायद उसके पहले बार्थोलोमो डियास, जितने भी लोग ये गए तो ये कहीं ना कहीं इन्हीं कंसेप्ट से, कैपिचुलेशंस के कंसेप्ट को दिमाग में रख के जा रहे हैं। आगे जब आप देखोगे, आगे के वीडियोस में जब हम पढ़ेंगे तो यही देखोगे कि स्पेन जब जा रहा है और वो <clears throat> जिन कॉलोनीज, जिन सदर्न अमेरिकन को एक्सप्लोर कर रहा है, दिमाग में उसके क्या है, सदर लोकल लोग भले उन्हें एक मेहमान की तरह ट्रीट कर रहे हैं, लेकिन स्पेनिश लोगों के दिमाग में यही है कि कब मौका देख के इनको जो है वो कंट्रोल करना है, यहाँ पर स्पेनिश अथॉरिटी को एस्टैब्लिश करना है, ये स्पेन का इलाका बनने वाला है आगे जाके। तो वो कॉलोनियल कंसेप्ट जो है वो दिमाग में चल रहा था इनके। तो होपफुली आपको ये जो पूरा voyages of explorations by European की, कैसे यूरोपियंस ने धीरे-धीरे समुद्री यात्राएं की, वो समझ में आ गया होगा। आपकी थोड़ी सी हेल्प के लिए बता देता हूं मैं कि आपके लिए 11th क्लास की जो वीडियोस हैं वो लगभग लगभग पूरे कंप्लीट हो रहे हैं। हम अपने लास्ट चैप्टर्स की तरफ बढ़ रहे हैं और उन वीडियोस को आप कैसे फाइंड आउट करें तो आप यूट्यूब चैनल के थ्रू भी फाइंड आउट कर सकते हैं, लेकिन चूंकि वो प्रोसेस थोड़ी सी वहां पर आपको बहुत क्राउड मिल जाएगा, अब आपको एक्सक्लूसिवली वीडियो हिस्ट्री के फाइंड आउट करने हैं तो आप Magnet Brains डॉट कॉम या किसी भी सब्जेक्ट के फाइंड आउट करने हैं तो आप जाएं गूगल पे सर्च करें, सर्च बॉक्स में टाइप करें Magnet Brains डॉट कॉम, इस तरीके का एक विंडो आपको दिखेगा। इस विंडो में आपको यहाँ पर क्लासेस दिख जाएंगी सीरीज में, ठीक है। आप देख रहे हैं फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक की क्लास आपको यहाँ पे दिख रही है। फर्स्ट क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक का आपको यहाँ पे छोटा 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 इस तरीके का विंडो दिख रहा होगा। इस पे आप किसी भी पर्टिकुलर क्लास पे क्लिक करें, जैसे मान लीजिए आपको क्लास 11th चाहिए तो आप क्लास 11th पे क्लिक करेंगे। जब आप क्लास 11th पे क्लिक करेंगे तो you will get a list of faculty members. यहाँ पे टीचर्स की, फैकल्टी मेंबर्स की लिस्ट दिख जाएगी आपको। अब आपको क्लास 11th की हिस्ट्री जाना है तो हिस्ट्री टच करेंगे यहाँ पे, और हिस्ट्री जब टच करेंगे तो इस तरीके का बॉक्स मिलेगा आपको, है ना, इस तरीके का विंडो देखने को मिलेगा आपको। और इसके बाद इस विंडो में आपको यहाँ पर देख रहे हैं चैप्टर वाइज वीडियोस मिल जाएंगे। जिस भी वीडियो को, पर्टिकुलर वीडियो को आप देखना चाह रहे हैं, चैप्टर आपने पढ़ा है, आपको ध्यान है, नहीं पढ़ा है तो भी चैप्टर वन टू थ्री फोर, या आप जैसे शुरू करेंगे चैप्टर पहला अगर आपको देखना है तो आप क्लिक करेंगे ओवरव्यू सिलेबस या section one early societies from beginning of the time, आपने जैसे इसको क्लिक किया वो वीडियो आपको डायरेक्ट करेगा, रीडायरेक्ट करेगा यूट्यूब पे, और वहाँ पे आपको वीडियो प्ले होना शुरू हो जाएगा और इस तरीके से वो चीज़ जो आप ढूंढ रहे हैं वो मिल जाएगी। और आप के लिए knowledge free of cost arrange है Magnet Brains के वेबसाइट पे। तो बने रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you. Hello everyone, this is Indra Vikram, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं माया सिविलाइजेशन के बारे में। ये वीडियो पिछले वीडियोस के कॉन्टिन्यूएशन में ही है। पिछले वीडियो में हमने शुरू किया है सेंट्रल अमेरिकन स्टेट सिस्टम के बारे में पढ़ना। तो इस वीडियो में उन्हीं सेंट्रल अमेरिकन और सदर्न अमेरिकन जो है ये दोनों स्टेट सिस्टम के बारे में डिस्कशन होगा। और सदर्न अमेरिका में जितनी भी ट्राइब्स हैं, स्पेशली माया, एज़टेक्स, इनकास, इन ट्राइब्स के बारे में हम पढ़ाई करेंगे, इन ट्राइब्स के बारे में हम जानेंगे कि बेसिकली किस तरीके से वो हैं। और फिर अगले वीडियो में, इसका जो अगला वीडियो होगा, कैसे धीरे धीरे यूरोपियंस, स्पेन और पुर्तगाल के जो <clears throat> वॉयजर्स हैं, एक्सप्लोरर्स हैं, वो धीरे आने शुरू हुए धीरे धीरे, और उन्होंने कैसे इन लोगों को सब्जुगेट करना शुरू किया। तो सबसे पहले जो हमारी एक सिविलाइजेशन थी एज़टेक्स, एज़टेक्स के बारे में आप पढ़ चुके हो। इस वीडियो में हमारा माया के बारे में, मायन सिविलाइजेशन के बारे में जिक्र है। तो <clears throat> माया सिविलाइजेशन जो है वो बहुत पुरानी सिविलाइजेशंस में से एक है, और शायद आपको याद होगा माया सिविलाइजेशन का एक समय में नाम भी बहुत ज़्यादा प्रचलित हुआ था, मतलब बहुत न्यूज़ में थे ये लोग। अभी की बात नहीं, कई सालों पहले की बात है, जब दुनिया खत्म होने की भविष्यवाणी हुई थी। ऐसा कहा गया था ना 2020 में दुनिया खत्म हो जाएगी या कुछ इसी तरीके का कुछ भविष्यवाणी जो है वो बताया गया था। तो वो भविष्यवाणी कहाँ से आई थी? उस भविष्यवाणी का जो स्रोत था वो माया सिविलाइजेशन के लोग थे। माया सिविलाइजेशन के लोगों ने ही ऐसा कहा था बेसिकली। क्यों? अब आप देखेंगे कि माया सिविलाइजेशन के लोग कितने उन्नत हैं। So the Maya civilization was developed by the Maya peoples, ठीक है। हमारा जो सदर्न अमेरिका का हिस्सा है, सदर्न अमेरिका के हिस्से में <clears throat> आप देखेंगे तो आपको वैसे मैं बता चुका हूं ज्योग्राफिकल लोकेशन इनकी, ठीक है, फिर भी सदर्न अमेरिका के हिस्से की तरफ जब आप आएंगे तो आपको सदर्न अमेरिका के नॉर्दर्न पार्ट में ही कुछ ट्राइबल लोग मिलेंगे जो आज के डेट में काफ़ी डेवलप हो चुके हैं। आज के डेट में ये इतने आप कह दो कि मतलब पूरी तरीके से सोसाइटी से कट आउट नहीं है। अगर आप ये समझो कि ये आ, बाकी कुछ ऐसे ट्राइबल्स की तरह हैं जो पूरी तरह से दुनिया से कटे हुए हैं, उनको पता नहीं है कि दुनिया का डेवलपमेंट कहाँ तक पहुंच गया, तो ऐसा नहीं है। मायंस जो है वो कंपेरेटिवली आज डेवलप्ड हैं। इवन उनके खाने पहनने के जो तरीके हैं, फूड की हैबिट्स, उनकी जो क्लॉथिंग पैटर्न्स हैं, ये काफ़ी कुछ चेंज हो चुके हैं पहले की तुलना में, लेकिन फिर भी ये एक बहुत पुरानी ट्राइब का हिस्सा है आज भी, ठीक है। तो माया पीपल्स के द्वारा बसाई गई सिविलाइजेशन है जिसके, जिसे हम क्या कहते हैं, माया सिविलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। इन्हें बेसिकली किस चीज के लिए जाना जाता है? इन्हें बेसिकली अपने कल्चर और अपनी स्क्रिप्ट के लिए जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। लोगोसिलेबिक स्क्रिप्ट, जो स्क्रिप्ट इनकी है उस स्क्रिप्ट को हम क्या कहते हैं, लोगोसिलेबिक स्क्रिप्ट कहते हैं। लोगोसिलेबिक स्क्रिप्ट का मतलब होता है कि इस स्क्रिप्ट में बेसिकली क्या था, आ, ये एक पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट थी, पिक्टोग्राफिक। हड़प्पन्स के बारे में आपने सुना ही है, तो हड़प्पन्स जो है हमारे हड़प्पा सभ्यता के जो लोग हैं, ये लोग भी इसी तरीके की लैंग्वेज का इस्तेमाल करते थे, पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज का इस्तेमाल करते थे, जिसमें क्या होता था, इसमें पिक्चर्स के फॉर्म में चीजों को रिप्रेजेंट करा जाता था, है ना, चित्रों के रूप में जो भाषा है वो विकसित थी। अभी पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज जो है इसी में क्या होता है, मैंने कहा लोगोसिलेबिक मतलब जित जो कुछ आप बोलना चाह रहे हो, जो कुछ लैंग्वेज आप बना रहे हो, उसमें आपको छोटे-छोटे इमेजेस दिखेंगे और कुछ लेटर्स दिखेंगे, जिन्हें आप कह रहे हो लोगोसिलेबिक। सिलेबल का मतलब अक्षर, ठीक है, लेटर्स से है। चलो, तो ये जो है वो उस जमाने का, अपने जमाने का सबसे सोफिस्टिकेटेड और बहुत डेवलप्ड राइटिंग सिस्टम हुआ करता था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मायंस के बारे में मतलब आप ये कह दो कि ये कुछ लोग हैं जिनके बारे में हम कुछ डिसाइफर भी कर पाए हैं, यानी इनकी लैंग्वेज को हम डिकोड भी कर पाए हैं और इनकी लैंग्वेज को डिकोड करने की वजह से ही हमें मायान्स के बारे में बहुत कुछ पता है। चलो, तो राइटिंग सिस्टम के अलावा जो माया सभ्यता के लोग हैं ये अपने आर्ट यानी अपनी कला, अपने आर्किटेक्चर, अपनी कलाकृति, ठीक है, अच्छे जो मॉन्यूमेंट्स हैं, बहुत ब्यूटीफुल मॉन्यूमेंट्स हैं, सुंदर इमारतें हैं, उनके लिए जाने जाते हैं। मैथमेटिक्स, गणित, कैलेंडर एंड एस्ट्रोनॉमिकल सिस्टम, तो ये वो उनका मायंस का कैलेंडर ही था जो 2020 में दुनिया को खत्म करने की बात कर रहा था। अब हो सकता है 2020 के बाद इनके यहाँ कैलेंडर बन ही ना पाया हो और उन्होंने कह दिया कि भाई अच्छा है हमारा कैलेंडर खत्म, इसका मतलब हो सकता है कि दुनिया भी खत्म है ना, तो आगे का कैलेंडर बना नहीं, तो ये लॉजिक लगा लिया और इन्होंने बातें बता दी। खैर, इस तरह की भविष्यवाणी आती रहती हैं और जिंदगी चलती रहती है। तो इस तरीके से बहुत सारी चीजें आप देख रहे हैं, वैरायटी ऑफ डोमेन्स जो है उनकी जानकारी है इन लोगों के पास। मैथमेटिक्स, कैलेंडर, एस्ट्रोनॉमिकल सिस्टम अपने आप में ये एक बहुत डेवलप चीज है, मतलब इनको सोलर पैटर्न और लूनर पैटर्न्स पर जो दिन होते हैं, रात होते हैं, एक्लिप्सेस होते हैं, ये इनको पता था। एस्ट्रोनॉमी के बारे में इनको अच्छा खासा ज्ञान था। तो ये एक अपने आप में क्या चीज है, उन्नत चीज है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो <clears throat> अब ये माया कल्चर जो है ये कहां डेवलप है, मैक्सिको के आसपास डेवलप हो रहा है। मैंने कहा ना कि सदर्न अमेरिका की तरफ जब आप आएंगे, ठीक है, या फिर आप कह दो कि एक्चुअली सेंट्रल अमेरिकन का इलाका, तो ज्यादा प्रॉपरली या ज्यादा स्ट्राइकिंग लोकेशन बनेगी, ठीक है। तो मैक्सिको के आसपास ये मायन पीपल इनहेबिट हो रहे हैं, वहां पर बस रहे हैं, और ये बसावट जो है ग्यारहवीं शताब्दी से चौदहवीं शताब्दी तक, फोर्टीन सेंचुरी तक, फ्रॉम इलेवेंथ सेंचुरी टू फोर्टीन सेंचुरी के आसपास यहाँ पर आपको मिलेगी, ठीक है। तो माया सभ्यता या माया संस्कृति माया लोगों के द्वारा बसाई गई एक संस्कृति है जो ग्यारहवीं शताब्दी से चौदहवीं शताब्दी तक, फोर्टीन सेंचुरी के आसपास तक आपके सेंट्रल अमेरिकन एरियाज में फ्लॉरिश हो रही थी, फल फूल रही थी। क्लियर है? चलो, बेसिकली माया सभ्यता के जो लोग हैं एग्रीकल्चरल पैटर्न पर जीने वाले लोग हैं, लेकिन ऐसा नहीं था कि एग्रीकल्चर के अलावा इनके पास और कुछ नहीं था। लेकिन हाँ, agriculture was the common activity और agriculture was the main activity of subsistence और द लाइवलीहुड, है ना। यानी जीवन यापन करने के लिए और भोजन के लिए, भोजन की व्यवस्था करने के लिए जो सबसे मुख्य गतिविधि है मायंस की, वो कौन सी थी? वो थी <clears throat> कृषि की। और ये लोग ज्यादातर कॉर्न का कल्टीवेशन करते थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Corn cultivation was the central to their culture, इनकी संस्कृति का मुख्य हिस्सा हुआ करता था, ठीक है। और इवन बहुत सारी जो सेरेमनीज होती थी इनके, बहुत सारे जो त्यौहार होते थे इनके, ठीक है ना, उनमें भी आ, इनका जो कॉर्न है, हार्वेस्टिंग ऑफ कॉर्न और ग्रोइंग ऑफ कॉर्न जो है वो मेन एक रीजन होता था। मतलब क्या है तुम्हें कि जैसे हमारे संस्कृति में बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते हैं, ये त्यौहार किसी विशेष फसल या किसी विशेष सीजन में क्रॉपिंग पैटर्न से रिलेटेड, जैसे आप कहते हो बैसाखी का त्यौहार, ठीक है, तो बैसाखी का त्यौहार भी हम इसी तरीके से मनाते हैं, ठीक है। वो एक ऐसा मौसम होता है जिस मौसम में जस्ट फसल वसल कटती है और उसके बाद फिर जो है वो किसान जो है वो त्यौहार मनाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे त्यौहार हमारी संस्कृति में रचे बसे हैं जिनका हमारे एग्रीकल्चरल पैटर्न या क्रॉपिंग पैटर्न से लेना देना है। वैसे ही इनका जो कॉर्न कल्टीवेशन है वो सिर्फ कल्टीवेशन का हिस्सा नहीं, वो सिर्फ कृषि का हिस्सा नहीं था, बल्कि इनकी संस्कृति, इनके कस्टम और ट्रेडिशन का हिस्सा था। बहुत सारे इनके जो त्यौहार हैं वो इसी कॉर्न कल्टीवेशन के अराउंड सेंटर्ड थे, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। यानी कब जो है इनको हार्वेस्टिंग करनी है, कब उसको कब उसको ग्रो करना है, तो उसके आसपास बहुत सारी ऐसी फेस्टिवल्स और बहुत सारी सेरेमनीज ये ऑर्गेनाइज करते थे। क्लियर है? चलिए, the Mayas devised a pictographic form of writing, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि what type of language they develop, किस प्रकार की भाषा इन्होंने विकसित की हुई थी। इनकी भाषा मुख्यतः कैसी थी? पिक्टोग्राफिक थी, ठीक है। हिंदी में कहते तो भाव चित्रात्मक कहते हैं इसको, यानी कि in form of pictures, in form of pictures, चित्रों के रूप में, ठीक है। और हर एक चित्र, चित्र का मतलब होता है यहाँ पर कुछ इमेज जैसा आपको मिलेगा। एक पर्टिकुलर इमेज जो है वो पर्टिकुलर वर्ड को एक्सप्लेन कर रही होती थी। एक पर्टिकुलर लोगो जैसा मिलेगा आपको, एक, एक पर्टिकुलर सिंबल मिलेगा आपको, और वो सिंबल जो होगा वो किसी चीज को एक्सप्रेस कर रहा होगा। तो मायंस की जो बेसिक लैंग्वेज है वो कैसी है, पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज के फॉर्म में है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े तो ये माया के बारे में हो गया। अभी मायंस का जो कुछ कन्फ्रंटेशन है उसको भी समझेंगे। अब हम आते हैं अगली सिविलाइजेशन के बारे में। ये है सदर्न अमेरिका का जो वेस्टर्न पार्ट है, वहां पे आज भी एक देश है जिसे आप कहेंगे पेरू। इस देश के बारे में आप और हम सभी लोग पहले से अवेयर हैं, ठीक है। ये वो देश है जहां जो जिसके बारे में हमें अवेयरनेस है। अब इसी में यहां पर आपका पूरे जो वेस्टर्न रेंज है आपकी, जहां पे एंडीज पर्वत श्रृंखलाएं हैं, ठीक है, सदर्न अमेरिका का पूरा वेस्टर्न एरिया देखें आप, ठीक है। तो जब आप ये वेस्टर्न एरिया देखेंगे, ठीक है, तो यहां पर आपको एक जो है वो आ, माउंटेन रेंज देखने को मिलेगी, ठीक है। अब ये माउंटेन रेंज जो है उसी को आप कहते हैं एंडीज माउंटेन रेंज, ठीक है। तो यहां पर बहुत बड़े लेवल पर <clears throat> इधर आपको इंकास मिल जाएंगे। ये पर्टिकुलर पूरी माउंटेन रेंज में डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं मिलेंगे कि पूरी माउंटेन रेंज में आपको डिस्ट्रीब्यूटेड मिल जाएंगे, लेकिन आप ये कह सकते हो कि इसके कुछ हिस्से में, स्पेशली जो पेरू का हिस्सा है, ठीक है, पेरू जो देश है हमारा, वहां पर आपको ये इनका सेटलमेंट मिल जाएगा। चलिए तो आइए समझते हैं इनके बारे में। The largest of the indigenous civilization in southern America, दक्षिणी अमेरिका के हिस्से में जो सबसे बड़ी सभ्यता है उसके बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। तो कौन सी सभ्यता है जो सबसे बड़ी सभ्यता है, ठीक है, वो है इंकास की, ठीक है। इन्हीं को क्या कहते थे, केशुआस। अब ये प्रोनाउंसिएशन इस वर्ड का थोड़ा सा आपको है ना लग सकता, केशुआस। सो ये बेसिकली केशुआस कहलाते थे, या इन्हीं को क्या कहते थे, इंकास, ठीक है। और किस जगह पर, जैसा मैंने कहा, तो ये बेसिकली आपको मिलेंगे पेरू में। चलो, बारहवीं शताब्दी के आसपास, इन द ट्वेल्थ सेंचुरी, आपको फर्स्ट इंका जो है <clears throat> माको, ऐसा माना जाता है कि he was the man who established और who founded this Inca tribe. तो सबसे पहले जिस पर्सन का जिक्र आता है, है ना, वो पर्सन है माको। तो माको से बेसिकली इनकी जो ओरिजिन है, मतलब आज के डेट में जो मॉडर्न इंकाज अपनी ओरिजिन ट्रेस करते हैं वो माको से ट्रेस करते हैं। इसके पहले भी बहुत सारे इंकाज हो सकते हैं, लेकिन अब वो कैसे हैं, कैसे आए, आगे बढ़े, उसके बारे में ज़्यादा एविडेंसेस हमारे पास नहीं है। लेकिन ये कहा जा सकता है कि बारहवीं शताब्दी में जिस पर्सन से बेसिकली आगे सिस्टम आज मॉडर्न इंकास के बारे में बात हो रही है, ठीक है, तो वो इंकास हमारा माको हो गया। इसने अपनी स्टैब्लिश करी थी कैपिटल कहाँ पे, सुको, ठीक है। तो ये वो जगह है जहां पर इसने अपनी कैपिटल एस्टैब्लिश करी थी। और पुराने समय में आपको भी पता है, आपने एज़टेक सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा, अरवाक्स के बारे में पढ़ा, तो ये ट्राइबल्स में एक बहुत कॉमन कल्चर होता था, बहुत कॉमन ट्रेडिशन होता था कि वो जो उनके हेड हो गए या जो भी उनके चीफ हो गए कबीले के, उनकी वो डिवाइन ओरिजिन ट्रेस करते थे, है ना। जैसे आपने इसके पहले एज़टेक्स को भी पढ़ा, तो एज़टेक्स में क्या माना जाता था कि उनका जो चीफ है, उनका जो किंग होता था, है ना, वो क्या है, he is actually the descendant of sun god, है ना, यानी सूर्य देवता जो है, सन गॉड जो है, उन्हीं का डिसेंडेंट है, उन्हीं का उत्तराधिकारी है, वहीं से उसकी ओरिजिन होती है। तो यहां पर भी वैसे ही जो है थोड़ा सा आपको सिस्टम देखने को मिलेगा कि हमारे जो ये ट्राइबल चीफ हैं ये नॉर्मल पर्सन नहीं है। चलो, सो ही एस्टैब्लिश दिस कैपिटल, और आगे जाकर धीरे धीरे इनका विस्तार शुरू होगा, क्लियर है। और इसके जो मांको के जो वंशज हैं ये बाकी उस क्षेत्र में विस्तार करना शुरू करेंगे, उस एरिया में एक्सपांशन करना शुरू करेंगे, ठीक है। और सबसे मुख्य जो विस्तार की गतिविधि शुरू होगी वो होगी जो नवा नाइन्थ इंका है, है ना, इसी ट्रेडिशन में, इसी डायनेस्टी में मांको के ही वंश का जो नाइन्थ इंका है उसने सबसे ज्यादा विस्तार किया, ध्यान रखना, इंका एम्पायर का, ठीक है। और ये विस्तार लगभग 3000 माइल्स के आसपास था और पेरू के आसपास जो इंकाज एस्टैब्लिश थे वो अब विस्तारित होकर इक्वाडोर और चिली के आसपास के एरिया में फैल चुके होंगे। तो कुल मिला के समझ लो कि अब जो इंकाज हैं वो एक एम्पायर के तौर पर अपने आप को स्थापित कर रहे हैं। ज्यादातर अभी ट्राइबल्स हमें जो देखने को मिले थे वो ट्राइबल्स, कुछ ऐसे ट्राइबल्स थे जो सिर्फ एग्रीकल्चर और सबसिस्टेंस से काम चलाते थे, मतलब एग्रीकल्चर हो रहा है और उनसे अपनी जीविका चल रही है उनकी, इससे काम चलाते थे। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि एग्रीकल्चरल एक्टिविटी और बाकी एक्टिविटीज के साथ में एक एम्पायर एक्सपेंशन का कॉन्सेप्ट भी आपको ट्राइबल्स में मिल रहा है, क्लियर है। और ये सिर्फ विस्तार ही नहीं हो रहा है, यहाँ पर कंसोलिडेशन और प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन भी स्टैब्लिश होगा। मतलब अभी तक जितने भी आपने सिविलाइजेशन पढ़ी हैं, जिनमें एज़टेक्स पढ़ लिया, अरवाक्स पढ़ लिया, मायास के बारे में आपने समझ लिया, उनमें हमारे जो इंकाज हैं ये सबसे ज्यादा पावरफुल और सबसे वास्ट एम्पायर स्टैब्लिश करने वाले लोग हैं, ठीक है। तो ये जो पूरा एम्पायर है जो पेरू से शुरू हुआ है, पेरू में मेन सेटलमेंट था, वहां से आगे जाकर इक्वाडोर और चिली का जो इलाका है, यहां पर भी आपको सदर्न अमेरिका में इंकास का एक्सपांशन मिलेगा। धीरे धीरे जैसे जैसे एक्सपांशन हुआ तो एक्सपांशन के साथ साथ में, विस्तार के साथ साथ में हमारे जो इंकाज हैं, हमारे इंका ट्राइब है, इसने क्या किया, कंसोलिडेशन भी शुरू किया। क्लियर है। कंसोलिडेशन का मतलब है कि अपनी जड़ों को मजबूत करना शुरू किया और आप देखेंगे सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को शुरू किया, केंद्रीकृत शासन व्यवस्था। केंद्रीकृत शासन व्यवस्था का मतलब है कि king like the other Like the other modern dynasties आज के ज़माने में, आधुनिक ज़माने में, मतलब आधुनिक का मतलब मैं बता रहा हूँ कि अब जब यूरोप का मॉडर्न समय शुरू हो रहा है, भारत का या पूरी दुनिया में जिसे हम आधुनिक काल का समय कहते हैं, तो उस आधुनिक काल में जो आपको राजतंत्र की एक व्यवस्था समझ में आती है, एक डायनेस्टिक जो कहूँ मैं, जो सेटलमेंट था बेसिकली भारत में या अन्य देशों में, उसमें यही था कि राजा जो होता था वो सेंटर ऑफ पावर होता था। राजा जो होता था वो सेंटर ऑफ पावर होता था और यहीं से सारी पावर फ्लो होती थी। यूरोप में तो राजा इतना ऑटोक्रेटिक नहीं था, ठीक है, शुरू में था, फिर बाद में गड़बड़ हो गई चीजें, है ना, फिर डेमोक्रेटिक वे में धीरे धीरे रूल करने लग गया, कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी आ गई यूरोप में। लेकिन अभी जो है वो आप देखेंगे कि 11 से 14 सेंचुरी के बीच की, 12 से जो है वो हम 15 सेंचुरी के बीच की बात कर रहे हैं। और इस दौरान जब यूरोप की बात करोगे तो यूरोप में क्या है, फ्यूडल सिस्टम चलता था, सामंतवादी व्यवस्था चलती थी, ठीक है। और यही वो समय जब भारत में भी आके आप देखोगे तो भारत में तो खैर इस समय आपके दिल्ली सल्तनत वगैरह का जिक्र है, तो वहां पर थोड़ा सा सेंट्रलाइज व्यवस्था ही है, ठीक है, और <clears throat> छोटे छोटे राज्य में मिलेंगे। लेकिन इस समय पर भी आपको सदर्न अमेरिका में एक ट्राइब है बल्टी पर्टिकुलर, आप इसे ट्राइब भले कह रहे हो लेकिन ध्यान रखना कि ये ट्राइब अपने आप में एक बाकायदा सुसंगठित वेल ऑर्गेनाइज्ड मोनार्कियल सिस्टम को भी स्टैब्लिश कर रही है, ठीक है। तो जो सेंटर ऑफ पावर होता था वो बेसिकली किंग होता था, है ना, और इसी को क्या माना जाता था, highest source of the authority माना जाता था। हाईएस्ट सोर्स ऑफ अथॉरिटी मानने का मतलब आपको समझ में आ गया कि all powers comes from the king, सारी शक्तियां जो है वो राजा से ही आ रही हैं। And Raja as I said highest source of authority. तो पॉलिटिकल टर्म्स में, सोशल टर्म्स में और इकोनॉमिक टर्म्स में या दूसरे बाकी जितने भी सब्जेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे उनमें सब में जो सबसे बड़ा अथॉरिटी है वो राजा है। इस तरीके का जो कंसेप्ट है ये अपने आप में एक आ, आप कह सकते हैं कि डेवलप्ड कंसेप्ट है। यूरोप के लोग जब यहां पर आएंगे तो यूरोप के लोग इनको सब्जुगेट करेंगे, लेकिन आप ये मान के चलो कि ये लोग राजतंत्र में यूरोप से भी आगे और जीवन शैली में यूरोप से ज्यादा सरल थे कहीं, ठीक है। और ये चीज अभी आपको आगे पढ़ने को मिलेगी भी कि किस तरीके से इनका जब कन्फ्रंटेशन होगा, इनमें बहुत सारे लोग कहेंगे भी यूरोपियंस का कि आप तो मतलब <clears throat> लालची लोग हैं, इतना कष्ट सह के समुद्र की यात्राएं तय करके आप इन देशों में पहुंचे हैं, हमारे देशों में आपका स्वागत है, लेकिन आपका रहने का जो ढंग और तरीका है वो किसी भी तरीके से सभ्य करार नहीं दिया जा सकता, ठीक है। चलो इसके बाद <clears throat> बेसिकली यहां पर मैंने अभी एक नाम लिया था केशुआस। Quechua was basically the language, ठीक है। कई जगहों पर अभी इतने दिनों का इतिहास पढ़ने पर आपको ये समझ में आ गया होगा कि बहुत सारे लोग हैं जो अपनी लैंग्वेज की वजह से भी जाने जाते हैं, ठीक है। तो वो लैंग्वेज कई बार उनकी आइडेंटिटी का क्या बनती थी, रीजन बनती थी। यहां पे भी वही चीज है। बेसिकली जो इंकास हैं they were also known as Quechuas. Why? Because Quechua was actually the language, ठीक है। और यही रीजन होगा कि यही जो केशुआ लैंग्वेज है ये इनकी शाही लैंग्वेज बनेगी, ये इनकी शाही भाषा बनेगी। It all at the last it became the language of the court, ठीक है। मतलब ये भाषा शाही दरबार की भाषा के तौर पर इस्तेमाल की जाती थी, ठीक है। So Quechua was basically a language of the Incas. चलो <clears throat> अब ये तो हो गया पूरा इंकास का इनिशियल इंट्रोडक्शन। अब मैंने जब कहा कि इंकास बेसिकली क्या है, ट्राइब्स हैं, तो इसका मतलब ये है कि इस ट्राइबल सिस्टम में आपको बहुत सारे क्लैन या और बहुत सारी सब ट्राइब्स मिल जाएंगी, ठीक है। तो ए बी सी डी आप कह दो, मतलब there are diverse category of different sub tribes within the Incas. Clear है? Each tribe was ruled independently by a council of elders. अब इसमें क्या होता था, इनको शासन करने के लिए हर एक ट्राइब की काउंसिल होती थी अपनी, और इस काउंसिल में उस कबीले के, उस क्लैन के जो एल्डरली पीपल होते थे, जो बड़े लोग होते थे, एल्डर्स जो होते थे, इनको इंक्लूड किया जाता था, ठीक है। But the tribe as a whole owed its allegiance to the ruler, जैसा मैंने कहा। और इस तरीके से ये समझ लो, एक बार और थोड़ा क्लियर समझा दूं, प्रॉपर हायरार्की में राजा हो गया, राजा को असिस्ट करने के लिए उसकी अपनी काउंसिल हो गई, राजा को असिस्ट करने के लिए उसकी अपनी काउंसिल हो गई। इस काउंसिल में भी इंकास के ही लोग होंगे, ठीक है, इंका ट्राइब के ही लोग होंगे। और इस इंका ट्राइब को प्रॉपरली रूल करने के लिए, अब चूंकि इतने बड़े एरिया 3000 माइल का जो पूरा इलाका है, इक्वाडोर, चिली, पेरू, इन सब के जो हिस्से हैं सदर्न अमेरिका के, वो इसमें आ रहे हैं, तो कुल मिला के एक्सपांशन बड़ा है, है ना। तो एक आप कह सकते हो कि एक कैपिटल, ठीक है, बेसिकली जो कैपिटल एरिया हो गया, यहां पर राजा है हमारा, ठीक है, और इस कैपिटल एरिया में हमारे राजा ने अपना जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है उसको बाकायदा जमा रखा है। और बाकी एरियाज में उसने क्या किया कि ट्राइब के जो अलग-अलग लोग हैं इनको कुछ अथॉरिटी दी। तो अब बाकी जो ट्राइब्स हैं, मान लो ट्राइब 1 हो गया, ट्राइब 2 हो गया, ट्राइब 3 हो गया, ट्राइब 4 हो गया, तो इन जगहों पर आपको और कुछ लोग, ग्रुप ऑफ पीपल्स मिल जाएंगे जो काउंसिल बना के रूल करेंगे, ठीक है, जो काउंसिल बनाकर रूल करेंगे। इन काउंसिल में क्या है, एल्डरली लोग हैं, यानी उस ट्राइब के जो वरिष्ठ नागरिक हैं, सयाने लोग हैं, जो नियम और कानून इंका ट्राइब के जानते हैं अच्छी तरीके से, वो लोग हैं यहाँ पे। क्लियर है? अब ये लोग क्या करेंगे, ये लोग रूल करेंगे पर्टिकुलर एरियाज में। हर एक ट्राइब की अपनी काउंसिल होगी और उस काउंसिल में वहां के सीनियर लोग होंगे और इस तरीके से लोकल एडमिनिस्ट्रेशन या मैं कहूं जो प्रोविंशियल लेवल पर एडमिनिस्ट्रेशन है, ये वाली जो <clears throat> मतलब कहें कि जो एग्जीक्यूशन होगा यहाँ पे लोकल लेवल पर वो इस तरीके से होगा। लेकिन एज ए होल पूरी तरीके से ये लोग हमेशा अपना जो एलिगेंस है, ठीक है, अपनी जो आज्ञाकारिता है आप कह दो, ठीक है, अपनी जो ईमानदारी है, ठीक है, वो किसके प्रति व्यक्त करते थे, हमेशा इंका किंग की तरफ व्यक्त करते थे। तो कुल मिला के ये सिस्टम जो है बना हुआ है जिसमें जो रूलर होता था, ये रूलर हमेशा सुप्रीम अथॉरिटी होता था। इनका रूलर जो होता था, इनका जो राजा होता था, इनका ट्राइब भी है और इनका है ना, तो कंफ्यूज ना होना, एक ही बात है, मतलब मैं जब कह रहा हूं तो उसमें ट्राइब का भी नाम ले रहा हूं मैं एक्चुअल में। तो इनका रूलर हुआ करता था। तो ये तो एक तरीके से पॉलिटिकल सिस्टम आपको लगभग लगभग समझ में आ रहा होगा। पॉलिटिकल सिस्टम को, इतने बड़े पॉलिटिकल सिस्टम को सपोर्ट करना है और अपने आप को कंसोलिडेट करना है, अपने आप को एस्टैब्लिश करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको मिलिट्री सिस्टम को भी मैनेज करना होगा, ठीक है। तो at the same time local rulers were rewarded for their military cooperation. तो कुछ कुछ सिमिलैरिटी लग रही है, कंपेयर करते चलो, है ना, रिलेटिविलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये सब देखने के बाद आपको वापस से यूरोप के फ्यूडल सिस्टम की तरफ कहीं ना कहीं ध्यान जा रहा होगा। यूरोप का फ्यूडल सिस्टम एक तरीके से डिफरेंट फ्यूडल सिस्टम था, जहां पर लैंड के बेस पे, जहां पर जमीन के आधार पर लोगों को अथॉरिटी दे दी जाती थी और राजा सुप्रीम अथॉरिटी नहीं होता था, ध्यान रखना है। राजा का कंसेप्ट जरूर है वहां पे, लेकिन राजा चर्च के साथ में मिलकर हमारा क्या कर रहा है, सिर्फ अपनी सत्ता को स्थापित करने की कोशिश कर रहा था। राजा सुप्रीम अथॉरिटी नहीं था यूरोप में, सुप्रीम अथॉरिटी तो बाद में बनेगा राजा ना। यहां पर क्लियरली मेंशन है कि king was the supreme authority, Raja supreme authority है, राजा सर्वोच्च सत्ता है और राजा को असिस्ट करने के लिए छोटे बाकी ट्राइब्स हैं। क्लियर है? तो ये ट्राइबल चीफ जो है ये राजा के सबॉर्डिनेट के तौर पर भी काम करते थे, ठीक है, लोकल रूलर की तरह काम करते थे। और इन लोकल रूलर्स को राजा जब भी युद्ध की स्थिति होती थी तो इस युद्ध की स्थिति में वीरतापूर्वक प्रदर्शन करने या राजा की सहायता करने के लिए जो भी सैन्य सहायता ये लोग देते थे उसके लिए कई बार रिवॉर्ड देता था। ये रिवॉर्ड नॉर्मली डेजिग्नेशन के तौर पे भी हो सकते थे, ये रिवॉर्ड नॉर्मली जमीनी जो है वो अधिकार के तौर पर हो सकते थे, या फिर ये रिवॉर्ड जो भी वेल्थ मिली है लूट में उसके हिस्से के तौर पे भी हो सकते थे। क्लियर है?
चलो, Aztec Empire, the Inca Empire assembled a confederacy with the Incas in control. मतलब कुल मिला के आगे जाकर इन्होंने एज़टेक्स के साथ में मिलकर एक संघ बनाया, एक पॉलिटिकल कॉन्फेडरेसी बनाई, और इस पॉलिटिकल कॉन्फेडरेसी में हमारे एज़टेक लोग भी इंक्लूड थे और सुप्रीमेसी इसमें इंका पीपल की चलती थी, डोमिनेंस इसमें इंका पीपल का होता था। मतलब कुल मिला के आप इंटरनल ऐसा कह दो कि इंटरनल और एक्सटर्नल डिसीजन जो लेने होते थे कॉन्फेडरेसी के टर्म्स में, कॉन्फेडरेसी के मामलों में, उसमें हमारे एज़टेक पीपल ज़्यादा इन्फ्लुएंस या इंटरफेरेंस नहीं करते थे, जो इंकाज डिसीजन लेते थे उसी को वो मानते थे। क्लियर है? चलो, there are no precise figures of the population. हमारे पास एविडेंसेस तो हैं, अब जो भी एविडेंसेस है देखो वो सब कब मिले, जब हमारे यूरोपियन लोग वहां पर पहुंचे। आज आप इन जो ट्राइब्स के बारे में पढ़ रहे हो ये वो इलाका है जो एक्सप्लोर नहीं हुआ है, ध्यान रखना, है ना। इन लोगों ने अपने शायद कुछ इतिहास लिखे होंगे, लेकिन उन, इनके जो इतिहास हैं ये हम, हमें पता नहीं है। ये कुछ ऐसा ही है जैसे आप भारत का इतिहास पढ़ते हो तो भारत का इतिहास भी कब से शुरू हुआ बेसिकली, तो आप एंशिएंट मिडिवल मॉडर्न की हिस्ट्री जो पूरी डिटेल में पढ़ते हो, इसमें एक्चुअली रोल बहुत कुछ हमारे किसका है, यूरोपियंस का है, क्योंकि यूरोपियंस आए और इंटरेस्ट लेना शुरू किया, हिस्ट्री को प्रॉपर अरेंज किया। तो दुनिया भर में यूरोप का इंटरफेरेंस, यूरोप का हस्तक्षेप तो इतिहास को लेके है ही सही, इसमें कोई शंका नहीं है। यहां पे हमें एज़टेक और ये मायाज और हमारे जो इंकाज हैं इनके ट्राइब के बारे में जो पता चल रहा है, इनके पास भी यही रीजन है कि <clears throat> इन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्स, अपनी जो, जो कुछ भी चीजें थी वो बनाई तो, बट या तो लैंग्वेज हम डिसाइफर नहीं कर पा रहे, या तो लैंग्वेज हमें नहीं पढ़, पढ़ने में आ रही है, या फिर इन्होंने लैंग्वेज डेवलप करी ही नहीं उस लेवल पे, ठीक है। और तमाम जो चैलेंजेस थे, या तो फिर युद्धों में या कन्फ्रंटेशंस में वो चीज़ें डिस्ट्रॉय हो गई, है ना, ताकि बाकी यूरोपियंस को पता ना चले उस, है ना, इनके बारे में। तो तमाम वजह हो सकती है। यही रीज़न है कि हमें इनके बारे में प्रिसाइज इंफॉर्मेशंस नहीं है, प्रिसाइज फिगर्स नहीं मिलते हैं कि ये लोग संख्या में कितने थे, इनकी जनसंख्या कितनी थी, ठीक है। लेकिन लगभग अंदाजा तो ये लगाया जा सकता है कि जब यूरोपियन लोगों का कन्फ्रंटेशन हुआ इन लोगों के साथ में, तो आसान नहीं रहा, इजी नहीं रहा यूरोपियन लोगों को जीतना। मतलब यूरोपियंस के लिए इन ट्राइबल्स को जीतना आसान नहीं था। और यही कारण है कि इन्होंने कुछ एस्टिमेट्स लगाए हुए हैं, ठीक है। लगभग 1 मिलियन के आसपास इनकी पॉपुलेशन रही होगी, लेकिन ये भी अपने आप में सफिशिएंट है। उस जमाने में, उस टाइम पर अगर आप देखेंगे तो that is not a nominal figure, इतना भी नॉमिनल फिगर नहीं है। 1 मिलियन यानी 10 लाख के आसपास की जो जनसंख्या है ये पर्याप्त जनसंख्या है। वो बात अलग है कि अभी इन यूरोपियंस के आगमन के बाद ये जनसंख्या जो है वो लगभग लगभग क्या होने वाली, बहुत नॉमिनल बचने वाले हैं। मतलब कुछ लोग बीमारियों से, कुछ लोग युद्ध की वजह से मर जाने वाले हैं। चलो एज़टेक्स की ही तरह अपने एक नियरेस्ट और नेबर ट्राइब की तरह इंकास भी जो हैं वो मैग्निफिसेंट बिल्डर्स यानी कंस्ट्रक्शन और बिल्डिंग मटेरियल में बहुत परफेक्शन हासिल किए हुए थे। बहुत सारे कंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिलेंगे हमारे, अ, इंकास के, जो कि एज़टेक की याद दिलाएंगे आपको। एज़टेक्स के बारे में जो आप पढ़ रहे थे, है ना, तो हैमक का जिक्र वहां पे आया था, ठीक है, और <clears throat> शिनम्पास का जिक्र आया था, फ्लोटिंग गार्डन्स वगैरह बना सकते थे वो लोग। तो अपने आप में बहुत क्रिएटिविटी थी उनके अंदर, और यहाँ पर भी आपको कुछ क्रिएटिविटी देखने को मिलेगी। नेचर के साथ कैसे एडजस्ट करना है और नेचुरल रिसोर्सेज को किस तरीके से यूटिलाइज करके अपने हिसाब से उसको मैनेज करना है, ये चीज़ यहाँ पर इन लोगों को आती है। और ये आप कह दो कि जो ट्राइबल्स हैं इनकी कुछ विशेषताएं भी हैं। ट्राइबल्स लोग जो है वो हमेशा नेचर को कैसे हेल्दी वे में जो है वो, अ, मैनिपुलेट करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं, वो ट्राइबल्स को बहुत अच्छे से आता है। चलो, <clears throat> they built road through mountains from Ecuador to Chile. तो जो पूरी एंडियन एरिया है, हमारी एंडियन जो एरियाज हैं, एंडियन का मतलब जो हमारे एंडीज के, एंडीज पर्वत श्रृंखला का इलाका है, उस एंडीज पर्वत श्रृंखला के इलाके में आपको देखने को मिलेगा कि इन्होंने चट्टानों को काट कर जो है इक्वाडोर से लेके चिली तक, पेरू से लेके इक्वाडोर और चिली तक आपको सड़कें मिलेंगी, रोड्स मिलेंगी जो बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाई हुई हैं। Their forts were built of stone slabs, बड़े-बड़े पत्थरों से, मोटे भारी भरकम पत्थरों से आ, इनके किले जो है वो निर्मित होते थे, ठीक है। That was so perfectly cut that it did not require mortar. और इतने सुंदर तरीके से उनको कार्व्ड आउट किया जाता था, ठीक है, इतने सुंदर तरीके से उनको काटा जाता था कि उन्हें, उनमें मोर्टार लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो अब आप समझ सकते हैं कि आर्किटेक्चर का लेवल कितना हाई रहा होगा कि, आ, ये समझ में आ रहा है कि देखो ऐसा है कि पत्थरों को प्रॉपर काटना है हमें, और पत्थरों को प्रॉपर काटने के बाद उन्हें अलाइन करना है, और वो महल उन्हीं पत्थरों के ऊपर खड़ा हुआ है, और उन पत्थरों को जोड़ने के लिए, उन स्टोन स्लैब्स को, बड़े हैवी स्टोन स्लैब्स को जोड़ने के लिए इन्हें रिक्वायरमेंट नहीं है मोर्टार की, क्योंकि मोर्टार क्या करता है, mortar is like a cement, ठीक है, तो वो क्या करता है कि यहां पर दो जो जॉइंट्स हैं हमारे स्टोन स्लैब्स के जो जॉइंट हैं, इन स्टोन स्लैब्स के जॉइंट को सॉलिडिफाई करता है। तो ये एक बेसिकली एक अचीवमेंट की तरह आप देख सकते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि पत्थरों को जोड़कर बिना मोर्टार के मजबूत बिल्डिंग या किले नुमा संरचना बनाना अपने आप में एक बड़ी काबिलियत है। आगे बढ़ते हैं इसमें। अभी आप इनके आर्किटेक्चरल स्किल को देख ही रहे हो, इतना मैग्निफिसेंट आर्किटेक्चरल स्टाइल जब बनेगा तो उसमें रिक्वायरमेंट होगी किसकी, भारी भरकम लेबर फोर्स की, ठीक है। जब आप इतने बड़े लेवल पर आर्किटेक्चर्स बना रहे हो, इतने बड़े लेवल पर आप बिल्डिंग्स बना रहे हो, ठीक है, तो ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है, ठीक है, क्योंकि इसमें आपको बहुत बड़े लेवल पर वर्क फोर्स की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है।
और यहां पर भी यही होता था, बड़े लेवल पर लेबर्स को एम्प्लॉय किया जाता था किस चीज के लिए, to carve and to move stones, ठीक है। <clears throat> ये पूरा जो इलाका है, जैसा मैंने पहले भी कहा, तो वेस्टर्न जो इलाका हमारा है उस वेस्टर्न इलाके में एंडीज माउंटेन रेंज है, ठीक है। और इस एंडीज माउंटेन रेंज को पूरी तरीके से इन्होंने एक्सप्लॉइट किया और एक्सप्लॉइट करने के लिए इनको धीरे धीरे इनकी कटिंग करनी शुरू की, ठीक है, बड़े बड़े पत्थरों की कटिंग करना शुरू करा और कट करने के बाद उनकी कार्विंग शुरू करी, उनको तराशा, बाकायदा उनको प्रॉपर शेप में लाया गया ताकि उनको इस तरीके से जमाया जा सके जिससे कि फिर प्रॉब्लम्स ना हो, वो इतने फिक्स हों कि आपको मोर्टार लगाने की जरूरत ना पड़े। और उसके बाद मूवमेंट, इतने बड़े स्टोन स्लैब्स का मूवमेंट भी अपने आप में ये एक टेक्नोलॉजी ही है, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि दो लोग उठा के रख देंगे उन बड़े स्लैब्स को, ठीक है। चलो, तो इस तरीके से ये जो मूवमेंट होता था वो मूवमेंट भी किया जाता था कहां से, नियर बाय रॉक फॉल्स। जैसा मैंने कहा कि वो पूरा जो माउंटेन रेंज का इलाका है वहीं से ये लोग लेके आते थे, है ना। इसके बाद <clears throat> वहां पर जो स्किल्ड मैसन्स होते थे, यानी जो मिस्त्री वगैरह होते थे, इसको और क्या करते थे, इफेक्टिव तरीके से वहां पर सेट करते थे, ठीक है, <clears throat> फ्लैकिंग के द्वारा, ठीक है। फ्लैकिंग एक टेक्निक हो गई जिसके द्वारा क्या होता था कि उसको और आकार, इन बड़े ब्लॉक्स को प्रॉपर तरीके से आकार दिया जाता था। पहले तो उनको कार्व किया ही जाता था, उनको काटा जाता ही था, लेकिन उसके बाद ही उसको और थोड़ा सा छील के आप कह दो, थोड़ा सा उसको उसकी फ्लैकिंग करके उसको प्रॉपर शेप में लाया जाता था और इसके बाद क्या किया जाता था, उसको अरेंज किया जाता था। इस इसका मतलब है कि बड़े लेवल पर लेबर फोर्स को रिक्वायर तो किया ही गया होगा, उसके साथ साथ मैनेजमेंट भी उसका एफिशिएंट रहा होगा। यानी जब भी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनती रही होंगी तो इन बिल्डिंग्स को बनाने के दौरान एफिशिएंट लेवल पर मैनेजमेंट की रिक्वायरमेंट रहती थी। तो यही कारण था कि लेबर्स को ऑर्गेनाइज किया जाता था और उनको बड़े लेवल पर मैनेज भी किया जाता था। यानी उनके लिए एक कोई है ना वॉच करने वाला होगा और वो पूरे इस सिस्टम को, पूरे कंस्ट्रक्शन वर्क को वॉच कर रहा होगा। तो ये हमने उनके स्किल्स के बारे में समझ लिया। अब जैसा मैंने कहा कि जो इंकाज हैं बेसिकली हर ट्राइब्स की तरह इनकी भी जो ओरिजिन है, इनकी भी जो शुरुआत है, इनका भी जो लाइवलीहुड आ रहा है वो आ रहा है एग्रीकल्चर से, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली इस सिविलाइजेशन का जो आधार है वो कृषि है। आपने शुरू में ही पढ़ा कि कॉर्न काफी कुछ ग्रो करते थे और कॉर्न वगैरह में इनका बहुत इंटरेस्ट था। चलो, तो एग्रीकल्चर जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है और एग्रीकल्चर को करने के लिए, कल्टीवेशन को आगे बढ़ाने के लिए इनका एक नायाब तरीका ये था कि ये कई बार जो इनफर्टाइल सॉइल होता था, यानी कि अनउपजाऊ जमीन होती थी जो प्रोड्यूस नहीं करती थी, जो प्रॉपर प्रोडक्शन नहीं देती थी, तो उस इनफर्टाइल सॉइल को भी क्या करते थे, प्रॉपर जो है वो डेवलप करते थे, है ना। और उसका इतना <clears throat> आप कहो कि प्रोसेसिंग कर रहे हैं इरिगेशन और ड्रेनेज के द्वारा कि उसमें और प्रोडक्शन जो है वो किया जा सके, और का मतलब उसको और प्रोडक्शन के हिसाब से आगे डेवलप किया जा सके। तो ये अपने आप में बड़ी चीज होती थी कि हिली एरियाज को प्रोडक्शन के लिए प्रिपेयर करना, ठीक है। अदरवाइज हिली एरियाज में नॉर्मली जो है वो या तो क्रॉपिंग पैटर्न डिफरेंट होते हैं, है ना, या फिर खेती नहीं होती है इतने इतने अच्छे प्रोडक्शन के लेवल पर। तो यहां पर इनफर्टाइल सॉइल को फर्टाइल सॉइल में कन्वर्ट करने के लिए, फर्टाइल सॉइल में कन्वर्ट करने के लिए इन्होंने सिंचाई वगैरह के जो टूल्स हैं उनका इस्तेमाल किया। चूंकि ये जो इलाके हैं वो कहां पर हैं, पानी के स्रोत के आसपास हैं, वहां पर लेक्स मिल जाएंगी आपको, ठीक है। समुंदर का इलाका तो है ही सही, अब समुंदर का पानी तो सींचोगे नहीं ना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लेक्स, अब समुंदर के आसपास कई बार लेक्स हमें बहुत सारी मिल जाती हैं, तो उन लेक्स को प्रॉपर कट, स्टोन्स को प्रॉपर कट करके प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम जो है वो इन एरियाज पे लेके आए, है ना, और उससे उन्होंने आगे खेती की जो एक्टिविटीज हैं वो करी। क्लियर है? और आप देखोगे कि जो एंडियन हाईलैंड्स हैं, एंडियन आइलैंड का मतलब यहां पर एंडीज पर्वत श्रृंखला से है, है ना। मैंने अभी कहा जो एंडीज हमारा माउंटेन रेंज है, तो एंडीज माउंटेन रेंज जो वेस्ट में है आपके सदर्न अमेरिका के हिस्से में, तो वहां पर इंडियन हाईलैंड का जो इलाका है, है ना, वो आज के जमाने में अगर आप इंकास से उसको कंपेयर करोगे, ठीक है, वो काफी ज्यादा बड़ा था, काफी कल्टीवेबल एरिया था। मतलब यहां पर आज के जमाने से अगर आप तुलना करोगे तो उस जमाने में काफी ज्यादा बड़ा हिस्सा कृषि के लिए इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। लगभग ये सिक्सटीन सेंचुरी के जस्ट बिगिनिंग की बात है, सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास यहाँ पर बड़े पैमाने पर खेती होती थी और एंडियन एरिया, एंडियन हाईलैंड का जो एरिया है, उच्च भूमि है, इंडियन माउंटेन से रिलेटेड जो हाईलैंड का इलाका है, उच्च भूमि का इलाका है, वो काफी कुछ आज की तुलना में कृषि के योग्य क्षेत्र था या कृषि के योग्य इलाका था। तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि बाद में कोई बहुत प्रगति नहीं है, है ना, एग्रीकल्चरल एरिया में नहीं आ रहा बल्कि वो, है ना, क्योंकि फिर वो यूरोपियंस आ गए और इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज और कमर्शियलाइजेशन हो गया वहां पर ज्यादा से ज्यादा चीजों का। चलो, कुछ मुख्य फसलें जो ये लोग उगाते थे हम पहले ही पढ़ चुके हैं कॉर्न के बारे में। तो कॉर्न तो इनका जो है वो स्टेपल फूड हो ही गया, यानी जो है वो मुख्य भोजन हो ही गया, ठीक है। सबसे मुख्य चीज जो है वो कॉर्न तो हो ही गई। उसके अलावा पोटैटोज का यहाँ पे जिक्र मिलता है हमें, और कई बार ये अपने भोजन और श्रम के लिए, यानी भोजन के लिए कई बार जानवरों का तो इस्तेमाल किया जाता है, बहुत सारी ऐसी ट्राइब्स हैं जो एनिमल्स को फूड के तौर पर इस्तेमाल करती थी। तो ये लोग भी एक एनिमल है, लामा का नाम सुना होगा आपने, है ना। इस तरीके का जानवर अगर आपने देखा है कभी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा है तो कम से कम फोटो तो देख ही लीजिए, है ना। तो ये लामास कहलाते हैं और ये बेसिकली इंकास के द्वारा पाले जाते थे, है ना। They were rearing those animals for food and labour. इनसे थोड़ा सा काम भी हो जाता था। काम का मतलब इनके ऊपर कई बार इनके बैक पे काफी कुछ सामान वगैरह छोटा मोटा लिया जा सकता था। चलो, they did not develop a system of writing. देखो तो हमें जो कुछ भी इंकास के बारे में पता है वो यूरोपियंस के इनके इंटरेक्शन की वजह से पता है। ज्यादातर इनका राइटिंग का इंपैक्ट नहीं है, ज्यादातर इन्होंने अपने बारे में कुछ छोड़ा नहीं क्योंकि इनका राइटिंग सिस्टम जो है वो प्रॉपर डेवलप नहीं होता था, ठीक है, उस जमाने में। अच्छा, अब ये है भी जो वो एक तरीके का एक अपना ही यूनिक सिस्टम है, जिस यूनिक सिस्टम को आप यही सब समझ सकते थे, यही लोग जान सकते थे। वो क्या है? There was an accounting system, ठीक है। अब राइटिंग सिस्टम तो नहीं था, लेकिन राइटिंग सिस्टम के जगह पर यहां पर हमें एक अकाउंटिंग सिस्टम मिला है। अब अकाउंटिंग सिस्टम आप कह दो कि <clears throat> चाहे चीजों को अंदाजा लगाने या चाहे चीजों को काउंट करने, उनका हिसाब किताब लगाने के लिए किया जाता रहा हो, या फिर हो सकता है वो इनके कुछ और, है ना, लैंग्वेज का भी हिस्सा रहा हो, लेकिन अकाउंटिंग सिस्टम हमें जरूर मिला है। इस अकाउंटिंग सिस्टम को नाम दिया गया है किपू, किफू, ठीक है। So this accounting system is known as quipu. अब आप देख रहे हैं यहां पर जो रस्सियां हैं उनमें कुछ नॉट्स लगी हुई हैं, ठीक है। इन नॉट्स के लगाने के तरीके को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, यहां पर एक नॉट लगी हुई है, यहां पर दो नॉट लगी हुई हैं, यहां पर भी एक नॉट है लेकिन दूसरे तरीके से वो नॉट लगी हुई है, यहां पर तीन नॉट लगी हुई है, यहां पर चार नॉट्स लगी हुई हैं, या यहां पर एक ही जगह पर पांच नॉट्स, छह नॉट, सात, आठ और नौ। तो यहां नॉट लगाने पर आपको कुछ पैटर्न्स में वेरिएशंस मिलेगा। इवन एक ही जगह पर एक ही रोप में आप देखो कि अलग-अलग जगह पर एक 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 नॉट लगी है, एक दो तीन चार पांच, फिर यहां पर पांच नॉट्स लगी हुई हैं, ठीक है। तो इनके नॉटिंग पैटर्न्स पे, रस्सियों में, रोप्स में नॉट लगाने का जो पैटर्न है, इसमें आप डिफरेंस समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये कीपू सिस्टम क्या है? कीपू सिस्टम ही होता था, ठीक है, जिसमें क्या होता था, कॉर्ड्स यानी धागे होते थे जिनमें नॉट्स लगाई जाती थी, नॉट्स वर मेड, ठीक है। अब ये नॉट्स जो होती थी वो किसी विशेष चीज को जो है वो प्रदर्शित करती थी। इनका अपना कुछ गणितीय, कुछ मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता था और पर्टिकुलर गांठ लगाने का एक दो तीन चार पांच जितने भी नॉट्स लगी हुई हैं इनकी नॉटिंग का अपना कुछ मैसेज होता था। अब ये मैसेज सिस्टम जो है वो अपने आप में यूनिक है, इसको प्रॉपर डिसाइफर नहीं किया गया, इसको प्रॉपर डिकोड जो है वो नहीं किया गया। यही रीजन है कि इंकास के बारे में हम बहुत कम जानते हैं।
अब ये किस चीज का अकाउंटिंग मेथड है, वो क्या इससे जो है वो एक्सप्रेस करना चाहते थे, कौन सी चीजों को प्रॉपर रिकॉर्ड में रखना चाहते थे, ये इंकास को ही बेहतर पता है, ठीक है। चलो <clears throat> organisation of the Inca empire, यानी इंका जो साम्राज्य है इसका जो संगठन होता था उसको मैनेज करने के लिए टेम्पल लाइक स्ट्रक्चर बने हुए होते थे, ठीक है। टेम्पल लाइक स्ट्रक्चर या जिन्हें आप कह सकते हो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर होते थे, ठीक है। ये वो जगह होती थी जहां पर <clears throat> इंका चीफ जो है वो आप कह सकते हैं कि आ, उसके रेसिडेंशियल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा होगा, ठीक है, या फिर बाकी जगहों से कुछ लोग ले आए जाते थे तो उनको वहां रखने के लिए, कैप्चर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा होगा, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं कि वहां से जो इनका चीफ है वो लोगों को कमांडिंग करता रहा होगा, आदेश देता रहा होगा। तो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर्स आपको मिले हैं जिसमें एक बड़ी सी बिल्डिंग है, वो बड़ी सी बिल्डिंग एक बड़ी स्टेयर्स से जुड़ी हुई है, मतलब एक आपने मेसोपोटामिया में कुछ ऐसा ही सिमिलर स्ट्रक्चर देखा होगा। तो मेसोपोटामिया में कुछ बिल्डिंग्स बनी होती थी, है ना, जो टेम्पल कहलाते थे मेसोपोटामिया के, तो उसमें भी एक बहुत मैग्निफिशिएंट स्ट्रक्चर होता था और एक बड़ी सी सीढ़ी होती थी जो एक ऊपर एक कमरे को लीड करती थी। कुछ सिमिलर तरीके का, कुछ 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 सिमिलर तरीके का वैसा ही आपको स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को मिलेगा यहाँ पर इंकाज में भी, ठीक है ना। सो अब देखो ये जो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर जिसकी हम बात कर रहे हैं इंकाज की, तो ये जो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर है ये कई बार डिफेंस के तौर पर भी इस्तेमाल होता था इनका, ठीक है। इंकाज का जो एम्पायर है पूरा वो चार पार्ट्स में आप डिवाइड कर दो, मतलब कुल मिला के इनका जो सेटलमेंट है इन्होंने चार पार्ट्स में डिवाइड कर रखा था, ठीक है। मतलब कुल मिला के इनकी जो कैपिटल सिटी थे, ठीक है, शुको जिसका नाम लिखा था हमने, आ, उस कैपिटल सिटी के चारों तरफ, ठीक है, इनकी एक प्रोविंस, दूसरी प्रोविंस, सी प्रोविंस और डी प्रोविंस, मतलब ये चार प्रोविंसेस इस तरीके से डिवाइडेड है, क्लियर। अब यहाँ पर इन जगहों पर एक कुछ स्ट्रक्चर्स होते थे, पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर्स होते थे, जिन जिनको इस तरह के बड़े स्टोन्स, अब आप देखो जैसा मैंने कहा इस तरीके से स्टोन्स को अरेंज करके ये बिल्डिंग्स बनाई जाती थी, और ये स्टोन्स जो है वो इतने ब्यूटीफुली अरेंज हैं कि इनमें मोर्टार लगाने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से कार्व्ड आउट किया गया है कि इनमें मोर्टार लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये जो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर्स होते थे ये कई बार इनके आ, एक तरीके से हेडक्वार्टर कह दो, डिफेंस है ना, बिल्डिंग्स कह दो के तौर पर सर्व करते थे। क्योंकि जब भी कभी ऐसी सिचुएशन होती थी कि जब अटैक्स होते थे तो यहाँ पर राजा को आप प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं, ठीक है, या फिर राजा को कैप्चर से बचाने के लिए आप वहाँ पे रख सकते हैं, ये चीज़ देखने को मिलेगी। या फिर आप राजा यहाँ, ये ये वो जगह है जहाँ पे कुछ समय के लिए राजा अंडरग्राउंड भी हो सकता है। स्पेनिश लोग जब आएंगे अटैक करेंगे तो आप देखोगे ये चीज़ देखने को मिलेगी, ठीक है ना। जो स्पेनिश लोग यहाँ पर अटैक आएंगे तो इन्होंने क्या किया था, <clears throat> आ, वो जो स्पेनिश आएगा हमारा कॉर्टेस, तो वो कुछ समय के लिए राजा को इसी जगह पर बंदी बना के भी रखेगा, कैप्चर करके भी रखेगा। क्लियर है। और इसके साथ साथ ये वो जगह होती थी जहाँ से डिफेंस सप्लाई भी बहुत आसानी से की जा सकती थी एज पर द रिक्वायरमेंट, जब भी ज़रूरत पड़ती थी तो उसके अकॉर्डिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, <clears throat> कुल मिला के इंकास के बारे में जितना अभी तक हमने पढ़ा उसमें हमने ये देखा कि इंकास जो हैं वो जिस कॉन्फेडरेसी के मेंबर हैं या जितनी जो बड़ा एक संघ बना के चल रहे हैं वो इंकास का और एज़टेक लोगों का, तो उनमें बहुत सिमिलैरिटीज दिखती है कल्चर की, ठीक है। बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो इनमें कॉमन थे, ठीक है। और इनके एज़टेक और इंकास के जो कल्चर हैं ये यूरोपियन के कल्चर से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। जहां आपने देखा कि यहाँ राजा यानी एम्पीरियल सिस्टम जो था, उस एम्पीरियल सिस्टम में प्रोविंशियल लेवल या छोटे-छोटे जो स्टेट्स का पार्टीशन किया था उसमें उसको सपोर्ट करने के लिए, राजा को सपोर्ट करने के लिए सबऑर्डिनेट रूलर्स हैं, काउंसिल के साथ वो रूल कर रहे हैं। बट यूरोप की तरह का मिडिवल सिस्टम नहीं दिखेगा, फ्यूडलिज्म वाला सिस्टम नहीं दिखेगा आपको। तो इनके culture, traditions, political, social, economic structures European से बहुत ज़्यादा डिफरेंट मिलेंगे आपको, काफ़ी हद तक डिफरेंट मिलेंगे। इनकी सोसाइटी जो होती थी वो हायरार्कियल होती थी, इसके बारे में हमने पहले भी चर्चा की है। हायरार्कियल का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। हायरार्कियल मीन्स वंशानुगत कह दो आप, वंशानुगत पद होते थे। जो भी पद किसी एक व्यक्ति को दिए जाते थे ज्यादातर उन पदों पर उसी परिवार के लोग आगे बढ़ते थे, ठीक है, वंशानुगत होते थे। इंकास के साथ खास बात यह होती थी कि कॉन्फेडरेसी में चल रहे होते हैं, ठीक है, और संघ के साथ अपना काम करते हैं, एक अलायंस बनाई हुई है इन लोगों ने, ठीक है, और हायरार्कियल सिस्टम है। लेकिन खास चीज इसमें यह है कि कलेक्टिव रिसोर्सेज पर या कलेक्टिव ओनरशिप पर बहुत ज्यादा ध्यान देते हैं, ठीक। तो कलेक्टिव ओनरशिप बहुत एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो गया। कलेक्टिव ओनरशिप का मतलब होता है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी यहां पर ओन नहीं होती थी या प्राइवेट ओनरशिप नहीं होती थी रिसोर्सेज की। तो कुल मिला के ये देखो, यूरोप से इतर, यूरोप के अलावा एक बहुत बेस्ट तरीके का सिस्टम आप इसे कह सकते हो, क्योंकि यूरोप में आपको यहां पर क्या मिलेगा, प्राइवेट ओनरशिप, चाहे चर्च की बात कर लो, चाहे आप लॉर्ड्स की बात कर लो, किंग्स की बात कर लो, प्राइवेट ओनरशिप ज्यादा वहां पर, सेल्फ सेंट्रिक सोसाइटी थोड़ा सा दिख रही है, है ना, प्राइवेट ओनरशिप पे ज्यादा तवज्जो दिख रही है उनकी। यहां पर कलेक्टिव ओनरशिप है, प्राइवेट ओनरशिप है रिसोर्सेज की, ठीक है। <clears throat> जैसा कि यूरोप में था, यूरोप में थोड़ा सा डिफरेंट था। यूरोप में डिफरेंट क्या था, वहां पर आप देखोगे कलेक्टिव ओनरशिप नहीं है, प्राइवेट ओनरशिप की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। यहाँ पे प्राइवेट ओनरशिप का मतलब ये नहीं है कि कोई एक व्यक्ति ही संसाधनों का दोहन कर रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर प्राइवेट ओनरशिप का मतलब है कि लोगों के बीच में जो संपत्ति है वो बटी हुई रहती थी, एक व्यक्ति के पास संपत्ति नहीं रहती थी। और जो सोशल क्लासिफिकेशन है यूरोप की तरह वहां पे नहीं दिखेगा। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है जो बात मैं यहाँ पे कह रहा हूँ, ठीक है, कि यूरोप की तरह की जो क्लासिफिकेशन है प्रॉपर्टी की, है ना, कि लॉर्ड्स में और चर्चेस में बटी हुई है, ऐसा नहीं है, ठीक है, क्योंकि इस तरीके के इंस्टीट्यूशन भी हमें यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, पर्टिकुलर ट्राइब्स हैं जिनके पास, किन्हीं के पास थोड़ा सा ज़्यादा संपत्ति हो सकती है या वो किसी पर्टिकुलर एरिया में रिसोर्सेज को ज़्यादा कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये आपको डिफरेंस जो है वो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। क्लियर है? तो होपफुली इंकास के बारे में जो पूरा सिस्टम है वो हमने समझ लिया है। इंकास के बारे में आपने पूरी जानकारी जो है वो यहां से समझ ली है। 11th क्लास के हिस्ट्री के जितने भी वीडियोस हैं वो सारे के सारे लगभग अब अरेंज हो चुके हैं प्रॉपर वेबसाइट में, और आपको चैप्टर वाइज वीडियो देखने हैं तो आपको यूट्यूब पे तो वो अवेलेबल है ही हैं, लेकिन यूट्यूब के साथ साथ अगर आपको उसको फाइंड आउट करना है ईजिली, क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस हैं और जब आप सर्च करने जाएंगे तो आपको मैनुअली सर्च करना पड़ेगा किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट का वीडियो। उसके लिए ईजी प्रोसेस ये है कि आप जाएं वेबसाइट पर, वेबसाइट है magnet brains dot com, magnet brains dot com, वहाँ पर आप एंटर करें सर्च बार में, आपको इस तरीके का एक विंडो दिखेगा। इस विंडो में आप देख रहे हैं, है ना, सारा जो एडवर्टाइजमेंट की आपको एजुकेशन फ्री मिल रहा है। उसके बाद जब इस विंडो में आप देखेंगे यहाँ पर एक्सप्लोर टॉप कोर्सेस लिखा हुआ है, ठीक है। तो सब्जेक्ट वाइज, क्लास वाइज, है ना, क्लास वाइज यहाँ पर आपको देखो लिखा हुआ है कि कौन सी क्लास का कंटेंट चाहिए, उस पर आपको क्लिक करना है। जब आप क्लिक करोगे इसको तो आपको इस तरीके से क्लास वाइज यहाँ पे सारे फैकल्टी मेंबर्स दिख जाएंगे, सारे टीचर्स दिख जाएंगे अपने कोर्सेज के साथ में, ठीक है, कि ज्योग्राफी का, पॉलिटिकल साइंस का, मैथ का, बायोलॉजी का, accountants, business studies, particular economy, physics, तो बायोलॉजी, जितने भी सब्जेक्ट हैं हमारे वो सारे सब्जेक्ट के टीचर्स के साथ में उनके कोर्सेस आपको दिख जाएंगे। अब आपको पर्टिकुलर जिस भी टीचर का कोर्स एक्सेस करना है और जिस भी क्लास को बिलोंग करते हैं आप, उस क्लास को यहाँ पे टच करें, उससे रिलेटेड कोर्स दिखेगा आपको और उसके बाद फिर आप उसको आगे एक्सेस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको 11th की हिस्ट्री देखनी थी तो 11th की हिस्ट्री पे आप वहां पे जाके टच करेंगे। 11th की हिस्ट्री पे पहले क्लास 11 पे जब आप टच करेंगे तो आपको सारे सब्जेक्ट्स मिल जाएंगे। वहां पे ह्यूमैनिटीज का आपको ऑप्शन दिखेगा, तो ह्यूमैनिटीज का जो ऑप्शन दिखेगा उसमें आपको पर्टिकुलर हिस्ट्री में जाना है, तो हिस्ट्री पे जाएंगे और हिस्ट्री पे जाके आप देखेंगे तो आपको इस तरीके का फोटो के साथ में एक बॉक्स मिलेगा और उसके बाद एक एग्जॉस्टिव लिस्ट दी गई होगी। इस लिस्ट में आपको सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस, हिस्ट्री सब्जेक्ट के वीडियोस, हिस्ट्री सब्जेक्ट के सारे टॉपिक्स, एक्चुअली हिस्ट्री सब्जेक्ट्स के सारे टॉपिक्स जो हैं वो दिख जाएंगे, ठीक है। ये देखिए, अगर आपको उस तरीके से, जैसे पहले चैप्टर का एक वीडियो है तो उसका एक स्क्रीनशॉट लगा के हम जस्ट बताना चाह रहे हैं आपको कि आप इस तरीके से यूट्यूब पे प्ले होना शुरू हो जाएगा वो वीडियो, है ना। तो <clears throat> एक्सेस करें, पढ़ें, आगे बढ़ें। Magnet Brains आपकी प्रोग्रेस में आपके साथ है, क्योंकि हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं बेसिक्स से लेके आपके किंडरगार्टन से लेके ट्वेल्थ तक के free guidance, free videos, free lectures, ठीक है। तो बने रहिए Magnet Brains के साथ।